हेलो मेरे प्यारे छात्रों, आज आप सभी को 2024 का सामाजिक विज्ञान का जो पेपर वायरल है, इस पेपर का आप सभी को हल बताने वाले हैं। 7 मार्च को, ठीक है, जो यहाँ पे पेपर आप कराएंगे यही पेपर आपको सेम टू सेम देखने के लिए मिलेगा। आपको साथ में जो मानचित्र से संबंधित जो आपके सवाल पूछे जाते हैं, आपको मानचित्र पे भर के भी बताएंगे कि आप बोर्ड के एग्ज़ाम में मानचित्र वाले सवालों को कैसे करेंगे, और साथ में इस पेपर का हल भी बताने वाले हैं। तो आप वीडियो को लास्ट तक जरूर देखिएगा। तो फ्रेंड्स, आप सभी का सामाजिक विज्ञान का जो पेपर 7 मार्च का है, उसका एक प्रकार की ये वायरल पेपर है। इस पेपर का आप संपूर्ण हल जरूर देखिए। चलिए फ्रेंड्स, वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो फ्रेंड्स, आपको वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक कीजिए और चैनल पर नए हैं तो चैनल को साथ में सब्सक्राइब कर लें। फ्रेंड्स देखिए, जब भी आपको सामाजिक विज्ञान का प्रश्न पत्र इस प्रकार से मिलेगा तो यहाँ पे लिखा रहता है समय, जो समय रहता है 3 घंटा आपको 15 मिनट का संपूर्ण समय मिलेगा और पूर्णांक जो रहेगा आपको टोटल 70 नंबर का रहता है। तो इस पेपर का आपको संपूर्ण हल जरूर देखना है, ठीक है। आप यदि 6 मार्च को रात को भी इसको देख लेते हैं ना, तो आपके 100% आप 70 में आप आसानी से 70 ला सकते हैं। तो इस पेपर को आप ज़रूर देखिए। देखिए यहाँ पे नोट दिया रहता है कि आपके 15 मिनट जो होता है प्रश्न पत्र पढ़ने के लिए निर्धारित रहता है। यहाँ पे इसके कुछ निर्देश दिए जाते हैं। पहला निर्देश क्या है कि सभी प्रश्न करना आपके लिए अनिवार्य है। सेकेंड निर्देश होता है कि इसके दो खंड होते हैं, खंड और खंड ब में दो भागों में विभाजित होगा। खंड अ में एक अंक के 20 बहुविकल्पी प्रश्न रहते हैं, जिसका उत्तर आपको ओ एम आर सीट पर देना रहेगा। आप सभी को पता है कि जितने भी बहुविकल्पी प्रश्न हैं उनका उसका आंसर आपको ओ एम आर सीट पर देना रहता है। खंड अ के जितने भी ओ एम आर सीट पर उत्तर आप लिखेंगे, ओ एम आर सीट एक बार भर देने के बाद उसको काटना नहीं है, ना इरेजर ना वाइटनर का प्रयोग करना है। ये सभी निर्देश आप सभी को पहले से पता है। अगला देखिए, जो खंड ब है, खंड ब में 50 अंक के वर्णनात्मक प्रश्न रहेंगे। इस खंड में देखिए, इस जो निर्देश दिया इसको आप जान लीजिए, ये आपके सभी के लिए इम्पोर्टेंट निर्देश है। इसमें क्या है कि वर्णात्मक फर्स्ट रहेगा, वर्णात्मक सेकंड रहेगा, साथ में आपको मानचित्र से संबंधित दो प्रश्न रहते हैं। इस निर्देश को आपका जानना जरूरी है। खंड ब जो होता है सभी प्रश्न करना आपके लिए जरूरी है और सभी ये निर्देश आप सभी को पहले से पता है, ठीक है। तो इस निर्देश के बारे में आपको कोई खास जानने की ज़रूरत नहीं है। चलिए फ्रेंड्स, सीधे आपको प्रश्न पे लेकर चलते हैं और सभी प्रश्न आपको हल करके बताते हैं।
खंड अ, ठीक है, जिसमें बहुविकल्पी प्रश्न है। देखिए एक भी प्रश्न को आप स्किप मत कीजिएगा, जितने भी क्वेश्चन है आप सभी के लिए सबसे इंपॉर्टेंट जो क्वेश्चन है वही क्वेश्चन आपको करा रहे हैं, ठीक है। इन क्वेश्चनों को आप एक दो बार देख के इन प्रश्नों को एकदम रट लीजिए। पहला प्रश्न क्या है कि निम्नलिखित नेताओं में से किसने एक गुप्त संगठन यंग इटली बनाया था? तो ऑप्शन आपके सामने है कि विक्टर इमैनुअल द्वितीय ने बनाया था, या जूसेपी मेत्सिनी ने, या काउंट काबूर, या जूसेपी गैरीबाल्डी ने बनाया था। तो यंग इटली जो बनाया था वो किसने बनाया था? जूसेपी मेत्सिनी ने बनाया था। तो इस प्रश्न का सही जवाब बी वाला ऑप्शन सही हो जाएगा कि यंग इटली जो बनाए थे जूसेपी मेत्सिनी के द्वारा बनाया गया था। देखिए अगला प्रश्न आपका है कि निम्नलिखित में से किसे 1871 में जर्मनी का प्रथम सम्राट घोषित किया गया था? तो प्रथम सम्राट किसे घोषित किया गया था, इस प्रश्न को एकदम याद कर लीजिए, ठीक है। कैसर विलियम प्रथम थे, विलियम द्वितीय थे, या फ्रेडरिक विल्हेम प्रथम, या ऑटोवान बिस्मार्क थे, ठीक है। तो देखिए जिसे आप जर्मनी का प्रथम सम्राट घोषित किया गया था वह कैसर विलियम प्रथम थे। तो इस प्रश्न का सही जवाब ए वाला ऑप्शन सही हो जाएगा। तो जर्मन का प्रथम सम्राट कौन थे? कैसर विलियम प्रथम। अगला प्रश्न देखिए आप तीसरा नंबर का, ठीक है। सत्रह सौ नवासी में फ्रांस में किस प्रकार का शासन था? तो इसे आप जरूर याद रखिए, एकदम इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ठीक है, एकदम याद कर लीजिए कि सत्रह सौ नवासी में फ्रांस के किस प्रकार का शासन था आपका वो बताना है। सीमित राजतंत्र था, असीमित राजतंत्र था, कुलीन तंत्र था, या लोकतंत्र था, ठीक है। देखिए वहाँ का जो शासन था असीमित राजतंत्र था। तो इस प्रश्न का सही जवाब बी वाला ऑप्शन सही हो जाएगा। अगला प्रश्न देखिए कि ब्रिटेन में कार्न कानून समाप्त करने का क्या कारण था? तो देखिए कार्न कानून बहुत एग्जाम में आपके आता है कि कार्न कानून समाप्त करने का मेन रीज़न क्या था। तो उसका मेन रीज़न जो था कार्न आयात पर क्या था, नियंत्रण था। तो इस प्रश्न का सही जवाब सी वाला ऑप्शन क्या हो जाएगा, करेक्ट हो जाएगा। अगला देखिए पांचवा नंबर का कि 1944 में ब्रेटन वुड्स कहाँ आयोजित किया गया था? तो इस प्रश्न को भी साथ में याद रखिए कि ब्रेटन वुड्स जो सम्मेलन कहाँ पे किया गया था। तो ये जो ब्रेटन वुड्स जो सम्मेलन था आपका अमेरिका में क्या किया गया था। तो ब्रेटन वुड्स जो सम्मेलन था कहाँ पे किया गया था, अमेरिका में। तो इस प्रश्न का सही जवाब बी वाला ऑप्शन आपका सही हो जाएगा। अगला छठवां नंबर का देखिए कि निम्नलिखित में से कौन विशेष संघ सूची में है। तो देखिए आप संघ सूची से संबंधित, राज्य सूची से संबंधित जितने भी आपके प्रश्न हैं उसको जरूर आप पढ़ लीजिएगा कि संघ सूची का विषय कौन सा है। यहाँ पे प्रतिरक्षा, कृषि, व्यापार या शिक्षा। तो यहाँ पे आपका जो हो जाएगा प्रतिरक्षा जो होता है आपका संघ सूची का विषय माना जाता है, ठीक है। जबकि शिक्षा जो होता है आपका समवर्ती सूची के अंतर्गत आता है, इसको याद रखिएगा, समवर्ती सूची के अंतर्गत शिक्षा आता है। जबकि कृषि और व्यापार जो होता है आपका राज्य सूची का विषय के अंतर्गत आ जाता है। कृषि और व्यापार किसके अंतर्गत? राज्य सूची के अंतर्गत, जबकि शिक्षा आपका समवर्ती सूची के अंतर्गत आता है, ठीक है। देखिए आपका अगला नंबर का सातवां नंबर का है कि श्रीलंका में कौन सा बहुसंख्यक वर्ग है। तो आप सभी को पता है कि जो श्रीलंका है उसमें कौन सा बहुसंख्यक वर्ग है, तो वो है आपका सिन्हली। तो इस प्रश्न का सही जवाब आपका सी वाला हो जाएगा कि श्रीलंका में आपका सिन्हली बहुसंख्यक वर्ग पाए जाते हैं। अगला देखिए आठ नंबर का कि निम्नलिखित देशों में कहाँ संघात्मक शासन नहीं है। यहाँ पे ध्यान दीजिएगा कि संघात्मक शासन आपसे पूछ रहा है कहाँ पे नहीं है, तो भारत, बेल्जियम, संयुक्त राज्य अमेरिका या श्रीलंका। तो जो संघात्मक शासन आपका नहीं है वो बेल्जियम में आपका संघात्मक शासन नहीं है। तो इस प्रश्न का सही जवाब बी वाला ऑप्शन सही हो जाएगा। अगला देखिए नौ नंबर का कि महात्मा गांधी का विचार था, तो महात्मा गांधी जी के विचार क्या थे, तो ये आपको बताना है। जैसे आपका ऑप्शन है धर्म को कभी भी राजनीतिक से अलग नहीं किया जा सकता, धर्म का राजनीति से कोई संबंध नहीं है, धर्म और राजनीति अलग-अलग है, या इनमें से कोई नहीं। देखिए महात्मा गांधी जी का जो विचार था वो था कि धर्म को कभी भी राजनीतिक से अलग नहीं किया जा सकता है। तो इस प्रश्न का सही जवाब ए वाला ऑप्शन आपका क्या हो जाएगा, सही हो जाएगा। अगला दसवां नंबर देखिए आप, ठीक है, दस नंबर का जो प्रश्न है निम्नलिखित में से कौन सा लोकतंत्र से संबंधित है। ठीक है, आपको लोकतंत्र से कौन सा संबंधित है वो बताना है। जैसे यहाँ पे पारदर्शी शासन, वैध शासन या उत्तरदायी शासन या इनमें से सभी। तो जो लोकतंत्र से संबंधित है वैध शासन, पारदर्शी शासन होना चाहिए, उत्तरदायी शासन होना चाहिए। तो इस प्रश्न का सही जवाब डी वाला ऑप्शन आपका क्या हो जाएगा, सही हो जाएगा। ग्यारह नंबर का प्रश्न देखिए, निम्नलिखित में से किस राज्य में सीढ़ीदार यानी सोपानी खेती की जाती है? तो सीढ़ीदार या सोपानी खेती जो की जाती है आपका उत्तराखंड राज्य में किया जाता है। इस प्रश्न का सही जवाब क्या हो जाएगा, सी वाला सही हो जाएगा। सबसे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ठीक है, इसको आप ध्यान रखिए। अगला प्रश्न देखिए बारह नंबर का, निम्नलिखित में से कौन सी रबी की फसल है? देखिए रबी की फसल का मतलब क्या होता है कि रबी का मतलब होता है कि जो आपके सर्दी के मौसम, जैसे वर्तमान समय में आपका गेहूँ, ठीक है, गेहूँ हो गया, चना हो गया, जो ये बोया जा रहा है सर्दी के मौसम में जो बोया जाता है वो आपकी रबी के फसल के अंतर्गत आता है। तो यहाँ पे चावल, मोटे अनाज, चना या कपास, तो इसमें से आपका रबी की फसल कौन सा है? तो इसमें से आपका चना हो जाएगा रबी के फसल। चना के साथ में आप याद रख सकते हैं कि जैसे सरसों हुआ, सरसों भी आपकी रबी की फसल के अंतर्गत आ जाएगा। गेहूं क्या हो जाएगा, गेहूं भी आपकी रबी की फसल के अंतर्गत आ जाता है, ठीक है। जबकि चावल को आप याद रखिएगा ये आपका आता है खरीफ की फसल के अंतर्गत। खरीफ का मतलब होता है कि जो आपके बरसात के दिन में बोए जाते हैं वो खरीफ के फसल कहलाते हैं, ठीक है, आप इसे याद रख सकते हैं। अगला देखिए तेरह नंबर का, मोनाजाइट रेत में निम्नलिखित में से कौन सा खनिज पाया जाता है? तो मोनाजाइट जो रेत होता है उसमें बताना है कि कौन सा खनिज आपका पाया जाता है, ठीक है। तो उसमें जो सबसे अधिक मात्रा में जो पाया जाता है मोनाजाइट में, तो आपका पाया जाता है थोरियम। तो इस प्रश्न का सही जवाब सी वाला ऑप्शन याद रखिएगा। अगला देखिए चौदह नंबर का, निम्नलिखित में से कौन सा उद्योग चूना पत्थर का कच्चा माल के रूप में प्रयोग किया जाता है? तो कच्चे माल के रूप में कौन प्रयोग किया जाता है? जैसे प्लास्टिक हो गया, मोटर गाड़ी हो गया, सीमेंट हो गया या एल्युमिनियम। तो कच्चे माल के रूप में जो चूना पत्थर होता है उसमें जो कच्चे माल के रूप में प्रयोग किया जाता है वो होता है आपका सीमेंट। तो इस प्रश्न का सही जवाब आप सी वाला ऑप्शन को याद रखिएगा। अगला देखिए प्रश्न आप पंद्रह नंबर का, निम्नलिखित पड़ोसी देशों में से मानव विकास के लिहाज से किस देश की स्थिति आपका बेहतर थी? 2017 के अनुसार आपका प्रश्न पूछा था, ठीक है। तो किसकी स्थिति बेहतर थी? तो आपकी जो बेहतर स्थिति थी वो थी श्रीलंका की। तो इस प्रश्न का सही जवाब सी वाला ऑप्शन सही हो जाएगा। देखिए सोलह नंबर का आप सवाल देख लीजिए कि निम्नलिखित में से कौन सा खनिज धात्विक है, यानी धात्विक खनिज बताना है। तो ये प्रश्न तो आपको कई बार कराए हैं। तो लौह अयस्क जो होता है धात्विक खनिज के अंतर्गत आता है। अगला देखिए, एक वस्तु का अधिकांशतः प्राकृतिक प्रक्रिया से उत्पादन में सम्मिलित है, ठीक है। तो यहाँ पे एक वस्तु का जो अधिकांशतः जो प्राकृतिक प्रक्रिया से उत्पादन में सम्मिलित होता है तो वो आपका जो होता है प्राथमिक क्षेत्र होता है। कौन सा होता है? प्राथमिक क्षेत्र। तो इसका सही जवाब ए वाला ऑप्शन सही हो जाएगा। देखिए आपको अभी से बता देते हैं कि अब प्राथमिक क्षेत्र हुआ, तृतीय क्षेत्र हुआ, द्वितीय क्षेत्र हुआ, इसको डिटेल में थोड़ा सा पढ़ लीजिएगा। इससे क्वेश्चन आपके बोर्ड के एग्जाम में हंड्रेड परसेंटेज हर साल पूछा जाता है, ठीक है। इसके साथ में आप याद रखिएगा जो प्राथमिक क्षेत्र आता है इसके अंतर्गत कृषि को रखा गया है, तो प्राथमिक क्षेत्र के अंतर्गत कृषि को रखा गया है, ठीक है। अगला देखिए आप अट्ठारह नंबर का कि एंथ्रासाइट का संबंध निम्नलिखित में से किस खनिज से है? तो आपको बताना है कि जो एंथ्रासाइट है ना, इसका संबंध किस खनिज से है? तो देखिए आपका जो एंथ्रासाइट होता है, एंथ्रासाइट का जो संबंध होता है आपका कोयला से संबंधित होता है। तो इस प्रश्न का सही जवाब सी वाला ऑप्शन क्या हो जाएगा, सही हो जाएगा। अगला देखिए उन्नीस नंबर का, निम्नलिखित में से किस वर्ष बांग्लादेश ग्रामीण बैंक की स्थापना हुई थी? तो इस प्रश्न को आप जरूर याद रखिएगा कि बांग्लादेश में जो ग्रामीण बैंक उसकी स्थापना कब हुई थी? तो आपका सही आंसर हो जाएगा उन्नीस सौ सत्तर ईस्वी में बांग्लादेश में ग्रामीण बैंक की स्थापना हुई थी। तो इस प्रश्न का सही जवाब क्या हो जाएगा, सी वाला ऑप्शन सही हो जाएगा। अगला प्रश्न आपका है बीस नंबर का कि सार्वजनिक और निजी क्षेत्रों का वर्गीकरण निम्नलिखित में से किस आधार पर किया जाता है? ऑप्शन है रोजगार की शर्त को देख कर किया जाता है, आर्थिक गति की प्रकृति को, उद्यमों के स्वामित्व को देखते हुए या उद्यम में नियोजित श्रमिकों की संख्या के आधार पर। तो देखिए सार्वजनिक और जो निजी क्षेत्र का वर्गीकरण जो होता है वो आपका किस आधार पर किया जाता है, तो वो होता है उद्यमों के स्वामित्व पर। तो इस प्रश्न का सही जवाब सी वाला ऑप्शन सही हो जाएगा।
प्रश्न में जो पहला प्रश्न है इसको एकदम याद रखिएगा कि राष्ट्रवाद का उदय सर्वप्रथम किस देश से हुआ था। देखिए प्रत्येक जो होता है एक एक नंबर का होता है। आप कमेंट में यह बताइएगा कि 20 प्रश्न जो है इस 20 प्रश्न बहुविकल्पी में से आपके कितने प्रश्न सही हुए। यहाँ पे ध्यान दीजिए कि राष्ट्रवाद का जो उदय हुआ था सर्वप्रथम जो आपका हुआ था फ्रांस देश से हुआ था। तो इस प्रश्न का सही जवाब बी वाला ऑप्शन सही होगा। इसे आप अभी याद कर लीजिए कि राष्ट्रवाद का जो उदय हुआ है सर्वप्रथम फ्रांस देश से हुआ है। अगला प्रश्न देखिए आप, ड्यूक मैटरनिक ने सामाजिक व्यवस्था का सबसे खतरनाक दुश्मन किसको माना है? तो देखिए इसमें जो सबसे खतरनाक दुश्मन माना गया था ये माना गया था जूसेफी मेसिनी को। तो इस प्रश्न का सही जवाब डी वाला ऑप्शन आपका क्या होगा, सही होगा। अगले प्रश्न को देखते हैं। देखिए आपका सूती, यहाँ पे देखिए ध्यान दीजिएगा, सूती कपड़ा मिल की रूपरेखा किसने रखी थी? ऑप्शन दिया है John Wrighter, Richard Arkwright, Andrew Carnegie या जेम्स वाट। ठीक है, तो देखिए यहाँ पे सूती कपड़ा मिल की जो रूपरेखा रखी थी वो रखे थे रिचर्ड आर्कराइटर। तो इस प्रश्न का सही जवाब क्या होगा, बी वाला ऑप्शन आपका सही होगा, आर रिचर्ड आर्कराइटर। ठीक है, तो आप बी वाला ऑप्शन इसको सही कर लीजिएगा। अगला प्रश्न देखिए, 1928 से 1934 के बीच भारत में गेहूं की कीमत 50% तक गिर गई। इसका कारण था अंतर्राष्ट्रीय बाजार में। तो अंतर्राष्ट्रीय बाजार में क्या हुआ था? तो ऑप्शन है कीमतों का गिरना, कीमतों का बढ़ना, कीमतों का स्थिर रहना, उपयुक्त में से कोई नहीं। तो देखिए यहाँ पे इसका सही जवाब ए वाला ऑप्शन सही होगा, कीमतों का गिरना, यानी कि गेहूं की 50% तक गिर गई। इसका मुख्य कारण था कि उसकी कीमत क्या हुआ था कि उसकी कीमत में गिरावट आ गई थी। ठीक है, तो आपका अ वाला ऑप्शन सही था। अगला प्रश्न देखिए आप पांचवा नंबर का, 1948 ईस्वी में गुटेनबर्ग ने कौन सी पहली पुस्तक छापी थी? तो गुटेनबर्ग ने कौन सी पहली पुस्तक छापी थी? तो देखिए आपका इसके सामने ऑप्शन है Jane Eyre, Ramona, Hart Katy Dick या बाइबिल। तो देखिए यहाँ पे इसका सही जवाब द वाला ऑप्शन सही हो जाएगा कि उन्नीस अरे चौदह सौ अड़तालीस ईस्वी में गुटेनबर्ग ने जो बाइबिल नामक पुस्तक को छापी थी। तो इस प्रश्न का सही जवाब द वाला ऑप्शन सही कीजिएगा।
अगला प्रश्न, बेल्जियम में सामुदायिक सरकार का चुनाव कौन करता है? जो बेल्जियम समुदाय है उसमें सरकार का चुनाव कौन करता है? देखिए इसका सही जवाब अ वाला ऑप्शन सही हो जाएगा, एक ही भाषा बोलने वाले लोग करते हैं। कौन करते हैं? एक ही भाषा बोलने वाले लोग। अगला प्रश्न देखिए सातवां नंबर का, निम्नलिखित में से कौन सा लक्षण संघीय सरकार से संबंधित नहीं है? ऑप्शन है कठोर एवं लिखित संविधान होना चाहिए, शक्तियों का केंद्रीकरण, संघ एवं राज्यों के मध्य शक्तियों का विभाजन या सर्वोच्च न्यायालय। तो देखिए यहाँ पे आपका जो सही जवाब होगा वो वाला ऑप्शन सही हो जाएगा, कठोर एवं लिखित संविधान। तो यहाँ पे कौन नहीं है? तो कठोर एवं लिखित संविधान नहीं है। अगला प्रश्न देख लीजिए आप आठवां नंबर का, निम्नलिखित में से कौन सा अलैंगिक असमानता को बढ़ावा देने के कारण नहीं है? अलैंगिक जो मतलब यहाँ पे लैंगिक असमानता को बढ़ावा देने का कारण कौन सा इसमें से नहीं है? तो यहाँ पे देखिए आपके सामने ऑप्शन है, तो इस प्रश्न का सही जवाब आपका सीधे सीधे हो जाएगा ब वाला, जैविक बनावट। इसके अलावा श्रम का लैंगिक विभाजन हुआ, समाज का पितृ प्रधान होना, महिलाओं में साक्षरता दर की कमी, ये लैंगिक असमानता को बढ़ावा देने के कारण है। जबकि जैविक जो बनावट होता है ये लैंगिक समानता असमानता को बढ़ावा नहीं देता है। अगला प्रश्न देखिए आप नौ नंबर का, सांप्रदायिकता की समस्या प्रारंभ होती है। तो सांप्रदायिकता की समस्या जो होती है प्रारंभ कहाँ से होती है? तो देखिए यहाँ पे आप डी वाला ऑप्शन सही है आपका। अब पढ़िए, कुछ ही धर्मों को प्रधानता दी जाती है। इस प्रश्न का सही जवाब ब वाला हो जाएगा, सांप्रदायिकता की समस्या प्रारंभ होती है, तो द वाला ऑप्शन आपका करेक्ट हो जाएगा। अगला देखिए, निम्नलिखित में से कौन सा संघीय सूची का विषय नहीं है? यहाँ पे नहीं शब्द पूछा है। देखिए यहाँ पे सही जवाब स वाला ऑप्शन सही हो जाएगा, शिक्षा। शिक्षा जो होता है आपका समवर्ती सूची के अंतर्गत आता है, जबकि इसके अलावा जैसे प्रतिरक्षा हुआ, मुद्रा हुआ, विदेशी मामला हुआ, यह सभी संघीय सूची के विषय के अंतर्गत आते हैं। अगला प्रश्न ग्यारह नंबर का देखिए, निम्नलिखित में से पंजाब में भूमि संकुचन का मुख्य कारण क्या है? तो पंजाब में भूमि संकुचन का मुख्य कारण क्या देखा जाता है? तो यहाँ पे आ जाएगा कि गहन खेती। तो इस प्रश्न का सही जवाब क्या होगा? अ वाला ऑप्शन सही हो जाएगा। तो आप याद रखिएगा कि पंजाब में भूमि संकुचन का मुख्य कारण गहन खेती है। ठीक है, अगला प्रश्न देखिए बारह नंबर की, इसको तो तुम इंपॉर्टेंट कर लीजिए, या मानचित्र में भी सवाल पूछता है, बहुविकल्पी रूप दोनों के रूपों में यह पूछता है सवाल, तो इसको याद रखिएगा। देखिए यहाँ पे आपको क्या करना है कि इधर क दिया है, यहाँ पे संख्या दे, इन दोनों का आपस में मिलान करना है। देखिए यहाँ पे सीधा सीधा आपको बता देते हैं कि भाखड़ा नांगल बाँध जो है किस नदी पर है? तो सतलुज नदी पर है, यानी कि क का तीसरा सही है। तो ऑप्शन देखिए क का कौन सा है? तो क का आपका तीसरा ये दिया है और स वाला दो ऑप्शन मिल रहा है आपका पहले अभी।
ठीक है, इसके अलावा देखिए हीराकुंड बांध कहाँ पे है? तो हीराकुंड बांध जो है आपका नदी, महानदी पर है, इसका मतलब ख का चौथा है। तो ख का चौथा देखिए तो इसका मतलब आपका यहाँ से आंसर निकल गया, सवाल ऑप्शन सही होगा, क का तीसरा, ख का चौथा, इसी में बस मिल रहा है, कहीं नहीं मिलेगा। लेकिन इसके अलावा आपको जो प्रश्न बता रहे इसको याद रखिए। सरदार सरोवर बांध कहाँ पे है? नर्मदा नदी पर, याद रखिए। टिहरी बांध जो है आपका भागीरथी नदी पर है। तो देखिए इस प्रश्नों को जो बताएं, जैसे भाखड़ा नांगल बांध किस नदी पर है? तो आपका सतलुज नदी पे है। हीराकुंड बांध कहाँ पे है? तो महानदी पर। सरदार सरोवर बांध कहाँ पे है? तो नर्मदा नदी पर। टिहरी बांध कहाँ पे है? भागीरथ भागीरथी नदी पर। इन चारों प्रश्नों को आप जरूर लिख के याद कर लीजिए, ठीक है। देखिए अगला प्रश्न आपका है तेरह नंबर का कि निम्नलिखित में से प्राथमिक क्षेत्र का क्रियाकलाप इसमें से बताना है कि जो क्रियाकलाप है इसमें प्राथमिक क्षेत्र का क्रियाकलाप कौन सा नहीं है। जैसे मछली का पकड़ना, कृषि, गुड़ बनाना, डेयरी बनाना। तो इसमें से पूछ रहा है कि कौन सा नहीं है। देखिए यहाँ पे आपका जैसे मछली का पकड़ना आपके प्राथमिक क्षेत्र के अंतर्गत इसे नहीं रखा गया है, और गुड़ बनाना ये प्राथमिक क्षेत्र का क्रियाकलाप नहीं है, जबकि कृषि हुआ और डेयरी हुआ ये प्राथमिक क्षेत्र के अंतर्गत आता है। क्या आता है आपका? तो यहाँ पे नहीं पूछा है तो नहीं में कौन सा है? क वाला सही है और आपका ग वाला सही है। तो इसका मतलब कौन सा ऑप्शन सही होगा? बी वाला ऑप्शन सही हो जाएगा कि प्राथमिक क्षेत्र का क्रियाकलाप जो होता है मछली पकड़ना और गुड़ बनाना प्राथमिक क्षेत्र के अंतर्गत नहीं आता है। अगला प्रश्न देखिए आप चौदह नंबर का कि सार्वजनिक एवं निजी क्षेत्र को किस आधार पर वर्गीकृत किया गया है? तो ये तो प्रश्न एकदम आप सभी को रटा गया होगा कि सार्वजनिक एवं निजी क्षेत्र को किस आधार पर वर्गीकृत किया गया है? तो ये वर्गीकृत किया गया है उद्यम का स्वामित्व के आधार पर। अगला प्रश्न पंद्रह नंबर का कि भूक्षरण से क्या तात्पर्य है? आपको बताना है कि भूक्षरण से क्या तात्पर्य है। तो इसका मतलब होता है भूमि का अनुपजाऊ होना। तो इस प्रश्न का सही जवाब अ वाला ऑप्शन सही हो जाएगा। भूक्षरण से जो तात्पर्य है भूमि का अनुपजाऊ होना होता है। अगला प्रश्न सोलह नंबर का देखिए कि मगरमच्छ, गैंडा और काला हिरन किस जाति में नहीं आते हैं? आपको बताना कि जैसे मगरमच्छ हो गया, गैंडा हो गया और काला हिरन हो गया, किस जाति के अंतर्गत नहीं आते हैं? तो मतलब नहीं पूछा है तो यहाँ पे क्या हो जाएगा, इसका संकटग्रस्त जाति के अंतर्गत नहीं आते हैं। तो इसका सही जवाब बी वाला ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। ठीक है, अगला प्रश्न देखिए सत्रह नंबर का, समा निम्नलिखित में से कौन सा व्यापार अवरोधकों का लक्षण नहीं है? यहाँ पे अवरोधकों का लक्षण नहीं पूछा है, तो ऑप्शन को पूरे ऑप्शन को ध्यान से पढ़िएगा कि सरकार विदेशी व्यापार को नियमित करने के लिए व्यापार अवरोधकों का प्रयोग कर सकती है। तो इसका सही जवाब ये ठीक है ऑप्शन अभी। सरकार यह निर्णय ले सकती है कि देश में किस प्रकार की वस्तुएं कितनी मात्रा में आयोजित होनी चाहिए, ये भी ऑप्शन सही है।
विश्व व्यापार संगठन व्यापार और उद्योगों को बढ़ावा देता है, ये एकदम गलत बात है ना। इसका सही जवाब क्या हो जाएगा? स वाला। यहाँ पे नहीं पूछा है तो नहीं का जवाब नहीं वाला होना चाहिए। तो स वाला देखिए कर रहा है, विश्व व्यापार संगठन व्यापार और उद्योगों को बढ़ावा देता है, जो कि ऐसा कुछ नहीं होता है। द वाला भी देख लीजिए, अधिकतर देश व्यापार और उद्योगों का प्रयोग अपने घरेलू उद्योगों की सुरक्षा के लिए करते हैं, यह सही बात है, ठीक है। तो देखिए यहाँ पे इसका सही जवाब सत्रह का हो जाएगा, स ऑप्शन सही हो जाएगा। अठारह नंबर देखिए, भूमिहीन ग्रामीण मजदूरों के लिए सबसे अधिक उपयुक्त विकास का लक्ष्य कौन सा होता है? तो सबसे अधिक विकास का लक्ष्य क्या होता है आपका? यहाँ पे ऑप्शन देखिए, आपका स वाला ऑप्शन ध्यान दीजिएगा कि अधिक मजदूरी देना। तो भूमिहीन ग्रामीण मजदूरों के लिए सबसे अधिक उपयुक्त विकास का लक्ष्य क्या होगा कि उनके अधिक से अधिक मजदूरी जब मिलेगा तो अपने विकास की ओर अग्रसर होंगे। उन्नीस नंबर का देखिए प्रश्न आप, निम्नलिखित में से कौन सा परंपरागत ऊर्जा का स्रोत नहीं है? परंपरागत मतलब होता है जो परंपरा से चली आ रही है। तो यहाँ पे पूछा है कि नहीं है, तो भूतापीय ऊर्जा जो होता है आपका परंपरागत ऊर्जा का स्रोत नहीं है, तो इसका सही जवाब ब वाला ऑप्शन सही हो जाएगा। आपको परंपरागत और अपरंपरागत ऊर्जा का जो स्रोत है बहुत डिटेल में बताया है, अभी तक नहीं पढ़े हैं तो उसे आप जरूर जाके पढ़ें। अगला प्रश्न देखिए बीस नंबर का, वैश्वीकरण का बहुराष्ट्रीय कंपनियों के निवेश पर क्या प्रभाव पड़ा? यदि यहाँ पे ऑप्शन को ध्यान से पढ़िएगा कि बहुराष्ट्रीय कंपनियों के निवेश में वृद्धि हुई, सही बात है एकदम। बहुराष्ट्रीय कंपनियों द्वारा भारत की विदेशी व्यापार के अधिकांश भाग पर नियंत्रण किया हुआ, यह भी एकदम करेक्ट है। बहुराष्ट्रीय कंपनियों के आगमन से लोगों की आर्थिक स्थिति सुदृढ़ हुई, तीनों ऑप्शन सही है। तो इस प्रश्न का सही जवाब द वाला ऑप्शन आपका क्या हो जाएगा, सही हो जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पे आप करेक्ट कर लीजिए, द वाला ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा।
यहाँ पे देखिए पहला सवाल है, संयुक्त राष्ट्र संघ की स्थापना कब हुआ था? तो संयुक्त राष्ट्र संघ की स्थापना 1945 ईस्वी में हुआ था, तो इसका सही जवाब क वाला ऑप्शन सही हो जाएगा। अगला प्रश्न देखिए कि भारत में मताधिकार की आयु क्या है? तो भारत में मताधिकार की आयु 18 वर्ष रखा गया है, तो इस प्रश्न का सही जवाब ठीक है 18 वर्ष हो जाएगा। अगला देखिए, स्वराज मेरा जन्मसिद्ध अधिकार है और मैं इसे लेकर रहूंगा, ये लाइन किसने बोला था? तो ये बोला था बाल गंगाधर तिलक ने। इस प्रश्न का सही जवाब ख वाला ऑप्शन सही हो जाएगा। बस एक बार फ्रेंड्स आप इन सभी प्रश्नों को सरसरी निगाहों से देख लीजिए, सभी इंपॉर्टेंट प्रश्न है। आपको आज सुबह के पेपर में, सामाजिक विज्ञान के पेपर में ये सभी क्वेश्चन आपको देखने के लिए मिलेगा। प्रथम विश्व युद्ध का प्रारंभ कब हुआ था? तो देखिए प्रथम विश्व युद्ध का जो प्रारंभ हुआ था 1914 ईस्वी में हुआ था। तो इस प्रश्न का सही जवाब क वाला ऑप्शन सही होगा।
अगला प्रश्न देखिए, संयुक्त राष्ट्र संघ का मुख्यालय कहाँ है? तो संयुक्त राष्ट्र संघ का जो मुख्यालय है आपका न्यूयॉर्क में है। तो इसका सही जवाब क वाला, ग वाला ऑप्शन सही हो जाएगा। संयुक्त राष्ट्र संघ का मुख्यालय कहाँ पे? न्यूयॉर्क में। अगला देखिए, भारत छोड़ो आंदोलन किसने प्रारंभ किया था? तो भारत छोड़ो आंदोलन महात्मा गांधी जी के द्वारा चलाया गया था। तो इसका सही जवाब ग वाला ऑप्शन सही हो जाएगा। ठीक है, यहाँ पे जितने भी क्वेश्चन है सभी इंपॉर्टेंट, बस वैकल्पिक कराएंगे, लॉन्ग क्वेश्चन तो आप सभी को बता चुके हैं। ठीक है, देखिए ये जितने भी प्रश्न हैं आपके 2022 में पूछे गए सभी प्रश्न हैं। ठीक है, तो आप इन प्रश्नों को जरूर एक बार ध्यान से देख के जाइए, कम से कम समय में ज़्यादा क्वेश्चन का आप सभी को रिवीजन करा देंगे। अगला देखिए कि कर्तन दहन यानी कि झूम कृषि निम्नलिखित में से किस राज्य में पाई जाती है? तो ये पाया जाता है आपका कहाँ पे? देखिए कर्तन दहन है और ये कहाँ पे पाया जाता है? तो ये पाया जाता है आपका मिजोरम में। कहाँ पे? तो मिजोरम में। तो इसका सही जवाब घ वाला ऑप्शन सही हो जाएगा। अगला प्रश्न देखिए, निम्नलिखित में से कौन सा एक संभावित संसाधन माना जाता है? तो देखिए संभावित संसाधन मतलब जो आने वाला भविष्य में संसाधन है वो संभावित संसाधन कहलाता है। तो इसका सही जवाब ग वाला ऑप्शन सही हो जाएगा। अगला प्रश्न देख लीजिए, मुंबई हाई प्रसिद्ध है। तो मुंबई हाई किसके लिए प्रसिद्ध है? तो ये प्रसिद्ध है पेट्रोलियम के लिए। तो इसका सही जवाब क्या हो जाएगा? क वाला ऑप्शन सही हो जाएगा कि पेट्रोलियम के लिए मुंबई हाई प्रसिद्ध है। अगला प्रश्न देखिए, निम्नलिखित में से कौन सी फसल मोटे अनाज के अंतर्गत सम्मिलित की जाती है? तो मोटे अनाज के अंतर्गत ज्वार को रखा गया है। तो इसका सही जवाब ग वाला ऑप्शन सही हो जाएगा कि कौन से, कौन सी फसल मोटे अनाज के अंतर्गत रखा गया है, तो ग वाला ऑप्शन सही होगा। अगला, समानता किसी देश का विकास निम्नलिखित में से किस आधार पर वर्गीकृत किया जा सकता है? तो प्रति व्यक्ति आय, औसत साक्षरता दर स्तर और लोगों का स्वास्थ्य स्थिति। तो इस प्रश्न का सही जवाब ग वाला ऑप्शन सही हो जाएगा। ये सभी प्रश्न आपका सही होगा। अगला प्रश्न देखिए, निम्नलिखित में से किस आधार पर सार्वजनिक और निजी क्षेत्र का विभाजन किया जाता है? तो ये विभाजन किया जाता है उद्यमों में नियोजित श्रमिकों की संख्या के आधार पर। तो इस प्रश्न का सही जवाब क्या होगा? घ वाला ऑप्शन सही हो जाएगा। निम्नलिखित में से किस आधार पर सार्वजनिक और निजी क्षेत्रों का विभाजन किया जाता है? तो इसका सही जवाब घ वाला ऑप्शन सही होगा। देखिए अगला सेट जो है आपका जो प्रश्न पूछा गया, इन सभी प्रश्नों को भी देख लीजिए। फ्रांस की क्रांति कब हुई थी? तो फ्रांस की क्रांति आप सभी को याद होगा सत्रह सौ नवासी में। तो इसका सही जवाब ख वाला ऑप्शन सही हो जाएगा। देखिए इस वीडियो को देखने का मतलब है कि आपको जितना पढ़ाया गया उसका एक प्रकार से रिवीजन कराया जा रहा है और यही प्रश्न आपको सुबह के पेपर जो आप देने जा रहे हैं वो यही सब क्वेश्चन आपको देखने के लिए मिलेगा। तो एक अलावा फास्ट ट्रैक रिवीजन की तरफ तरफ इन सभी क्वेश्चनों को एक बार आप देख लीजिए केवल।
अगला देखिए, भारत में शिक्षक दिवस कब मनाया जाता है? तो भारत में शिक्षक दिवस जो मनाया जाता है आपका पाँच सितंबर को मनाया जाता है। तो इस प्रश्न का सही जवाब ग वाला ऑप्शन सही हो जाएगा। अगला, भारत में राष्ट्रपिता कहकर किसे संबोधित किया गया था? तो महात्मा गांधी जी को राष्ट्रपिता कहकर संबोधित किया गया था। संयुक्त राष्ट्र संघ का मुख्यालय कहाँ पर है? तो संयुक्त राष्ट्र संघ का मुख्यालय अभी आप सभी को बताए हैं, ये है आपका न्यूयॉर्क में। तो इसका सही जवाब ख वाला ऑप्शन सही हो जाएगा। अगला प्रश्न देख लीजिए आप लोग, भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की स्थापना कब हुई थी? तो भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की स्थापना अठारह सौ पचासी ईस्वी में हुआ था, ठीक है। लिखित संविधान भारत में कब लागू हुआ था? तो लिखित संविधान जो भारत में है 26 जनवरी को लागू हुआ था। इस प्रश्न को जरूर याद रखिएगा कि संविधान कब लागू हुआ था, तो 26 जनवरी को लागू हुआ था, ठीक है। अगला प्रश्न देख लीजिए आप, निम्न में से कौन सी रोपड़ फसल है? तो देखिए अभी तक ये आपको क्वेश्चन नहीं कराए तो इस क्वेश्चन को थोड़ा ध्यान दीजिएगा। रोपड़ फसल के द्वारा कौन सा लगाया जाता है? तो ये होता है गन्ना। गन्ना को रोपड़ फसल के अंतर्गत रखा गया है। अगला देखिए, निम्न में से कौन सा संसाधन पुनः चक्रीय है? पुनः चक्रीय का मतलब जिसे दोबारा बनाया जा सकता है। तो यहाँ पे देखिए लोहा, ज्वारी ऊर्जा, पशुधन दिया है और पवन ऊर्जा दिया है। तो यहाँ पे क्या होगा आपका पवन ऊर्जा, ठीक है। पवन ऊर्जा बार बार आप इससे बिजली बना सकते हैं। अगला देखिए सत्रह नंबर का, कोबरा प्रसिद्ध है। तो आपको बताना है कि जो कोबरा है किस लिए प्रसिद्ध है आपका? तो कोबरा प्रसिद्ध है कोयला के लिए। तो क से याद रखिएगा कोयला। तो कोबरा प्रसिद्ध है किस लिए? कोयला के लिए। अगला प्रश्न देख लीजिए आप, निम्न में से कौन सी रेशेदार फसल के अंतर्गत आता है? तो यहाँ पे बताना है कि रेशेदार फसल कौन सा है, ठीक है। तो यहाँ पे जैसे कपास हुआ, जूट हुआ, प्राकृतिक रेशम हुआ, ये सभी जो होता है रेशेदार फसल के अंतर्गत आते हैं। अगला प्रश्न देख लीजिए, निम्न पड़ोसी देशों में मानव विकास के लिहाज से किस देश की स्थिति भारत से बेहतर देखी जाती है? तो ये थी आपकी श्रीलंका की। तो इसका सही जवाब क्या हो जाएगा? ख वाला ऑप्शन सही हो जाएगा, ठीक है। अगला देखिए, एक वस्तु का अधिकांशतः प्राकृतिक प्रक्रिया में उत्पादन सम्मिलित है। तो यहाँ पे देखिए कि एक वस्तु का जब उत्पादन होगा ना, उत्पादन यहाँ पे सब देखिएगा, जब किसी वस्तु का उत्पादन होगा तो उसे किस क्षेत्र में रखा गया है? द्वितीय क्षेत्र में रखा गया है। तो इसका सही जवाब ख वाला ऑप्शन सही हो जाएगा, इसे याद रखिएगा। जबकि सेवा आपको किसमें आता है? तो सेवा आएगा प्राथमिक क्षेत्र में, तृतीय क्षेत्र में, जबकि प्राथमिक क्षेत्र में क्या आता है? कृषि आता है। इन सभी प्रश्नों को आप जरूर याद रखिएगा। देखिए आपका अगला सेट है, इस सभी प्रश्नों को बस एक फास्ट ट्रैक रिवीजन के द्वारा देखिए फ्रेंड्स, कम से कम समय में ज़्यादा क्वेश्चन आपको रिवीजन करा दें, जिससे आप बोर्ड के एग्जाम में किसी दूसरे से प्रश्न पूछने की आवश्यकता न पड़े। अगला प्रश्न देखिए, ऑटोवान बिस्मार्क का संबंध किस देश से था? ऑटोवान बिस्मार्क जो थे इनका संबंध जो था आपका जर्मनी से था। तो इसका सही जवाब ख वाला ऑप्शन सही हो जाएगा।
निम्नलिखित में से किसे अठारह सौ इकहत्तर ईस्वी में जर्मनी का प्रथम सम्राट घोषित किया गया था? तो जर्मनी के जो प्रथम प्रथम सम्राट जो घोषित किए गए थे वो थे विलियम प्रथम। तो इस प्रश्न का सही जवाब क वाला ऑप्शन सही होगा आपका। अगला देखिए कि सत्रह सौ नवासी ईस्वी में फ्रांस किस प्रकार का राज्य था? तो यहाँ पे फ्रांस जो था आपको असीमित राजतंत्र था। तो इस प्रश्न का सही जवाब क वाला ऑप्शन सही होगा आपका। अगला प्रश्न देखिए, निम्नलिखित में से कौन सा देश केंद्रीय शक्तियों में सम्मिलित है? तो यहाँ पे ध्यान दीजिए, केंद्रीय शक्तियों में सम्मिलित कौन सा देश है? तो आपका आता है रूस। तो इस प्रश्न का सही जवाब घ ख वाला ऑप्शन सही हो जाएगा। केंद्रीय शक्तियों में सम्मिलित कौन सा है? तो रूस है आपका। अगला प्रश्न देखिए यहाँ पे, श्रीलंका में निम्नलिखित में से कौन सा बहुसंख्यक वर्ग आता है? तो ये प्रश्न तो आपको कई बार करा चुके हैं। सिन्हली आता है। कौन सा आता है? सिन्हली। तो श्रीलंका में जो आता है कि बहुसंख्यक वर्ग कौन सा आता है? सिन्हली आता है। तो जितने भी प्रश्न करा रहे हैं, एक फास्ट ट्रैक रिवीजन की तरह आप फ्रेंड्स आप करके चले जाए। 20 क्वेश्चन में से आपका एक क्वेश्चन भी बाहर नहीं जाने वाला है। मानचित्र के जो सवाल आपको कराएँ उससे भी एक सवाल आपको बाहर नहीं जाएगा, ठीक है। और लॉन्ग क्वेश्चन भी जो बताएँ आप सभी को, यदि वो प्रश्न पढ़ के जाते हैं तो आपके सभी एक क्वेश्चन भी नहीं जाएगा। इसका मतलब सत्तर नंबर का पेपर है तो आपको सत्तर में सत्तर पूरा आपके जितने भी क्वेश्चन बताया गया सब फंसेगा, ठीक है। अगला देख लीजिए, निम्नलिखित में से कौन सा राज्य भारत का संघीय राज्य नहीं है? यहाँ पे संघीय राज्य बताना है कि इसमें से कौन सा संघीय राज्य के अंतर्गत नहीं आता है। देखिए यहाँ पे उत्तर प्रदेश, महाराष्ट्र और पंजाब ये संघीय राज्य के अंतर्गत आता है, लेकिन दिल्ली जो होता है आपको संघीय राज्य के अंतर्गत नहीं आता है। तो यहाँ पे नहीं पूछा है तो इसका सही जवाब घ वाला ऑप्शन सही हो जाएगा। देखिए आपको यहाँ पे संघीय राज्य पूछेगा तो राज्यों की संख्या आप बता दीजिएगा 28 में, 28 राज्यों में से कोई भी राज्य देगा तो संघीय राज्य होगा। लेकिन दिल्ली क्यों नहीं? दिल्ली एक केंद्र शासित प्रदेश है, ठीक है, तो इसलिए आपको क्या है, संघीय राज्य के अंतर्गत नहीं आएगा। इसमें अगला प्रश्न आप देखिए, पंजाब में भूमि निम्नकरण का निम्नलिखित में से प्रमुख कारण क्या है? ठीक है, तो यहाँ पे देखिए गहन खेती होता है। यहाँ पे क्या होता है? गहन खेती होता है, जिसके कारण पंजाब में भूमि निम्नीकरण का कारण माना जाता है। तो इस प्रश्न का सही जवाब क्या हो जाएगा? क वाला ऑप्शन सही हो जाएगा, ठीक है। तो देखिए पंजाब भूमि निम्नीकरण का निम्नलिखित में प्रमुख कारण क्या है? गहन खेती। अगला देखिए, निम्न में से कौन सा एक व्यक्ति संसाधन नहीं है? तो एक व्यक्ति का संसाधन जो है आपका नहीं है, तो ये भूमि जो होता है एक व्यक्ति का संसाधन नहीं आता है, ठीक है। जबकि इसके अलावा बगान हो गया और चारागाह हो गया, भूमि हो गया, खनिज संसाधन हो गया, ठीक है। यहाँ पे देखिए आपसे क्या पूछा है, ठीक है, व्यक्तिगत संसाधन नहीं है, तो नहीं जब पूछा है तो आप यहाँ पे घ वाला लगाएंगे ना, ये प्रश्न आपका सही हो जाएगा, ठीक है, यहाँ पे घ वाला होगा, ठीक है। अगला प्रश्न देखिए आप, निम्नलिखित में से कपास की खेती के लिए कौन सी मिट्टी उत्तम पाई जाती है? तो कपास की खेती के लिए सबसे उत्तम मिट्टी होता है काली मिट्टी। कौन सी मिट्टी होती है? काली मिट्टी। अगला देखिए, हेमेटाइट का संबंध किस खनिज से है? तो हेमेटाइट का जो संबंध होता है आपका, ठीक है, किससे होता है? लौह अयस्क से होता है। तो इसका सही जवाब घ वाला ऑप्शन सही है। इसके अलावा आप बॉक्साइट याद रखिएगा कि एल्युमिनियम का अयस्क होता है। ये किसका होता है? बॉक्साइट एल्युमिनियम का, जरूर याद रखिएगा। मानव विकास रिपोर्ट 2018 में भारत के कौन सा स्थान प्राप्त हुआ था? तो यहाँ पे देखिए 2018 के अनुसार बताना है कि कौन सा स्थान प्राप्त हुआ था, तो ये प्राप्त हुआ था 130वां, ठीक है। देखिए आपका अगला प्रश्न जो है, एक मार्क किन वस्तुओं के लिए प्रमाणित चिन्ह है? तो ये होता है खाद्य पदार्थ। खाद्य पदार्थ जो होता है उसके लिए एक मार्क चिन्ह का प्रयोग किया जाता है, ठीक है। देखिए आपका अगला नंबर का जो सेट है इसका प्रश्न देख लीजिए आप लोग। जर्मनी के एकीकरण में मुख्य भूमिका किसकी थी? तो ये सभी प्रश्न आपको कई बार करा चुके हैं, आप इन सभी प्रश्नों का आंसर एकदम रटा गया होगा आप सभी को। जर्मनी के एकीकरण में जो मुख्य भूमिका थी ऑटो वॉन बिस्मार्क की थी, तो इसका सही जवाब ग वाला ऑप्शन सही हो जाएगा। नेपोलियन की पराजय कब हुआ था? तो नेपोलियन का जो पराजय हुआ था 1815 ईस्वी में हुआ था, तो इसका सही जवाब ख वाला ऑप्शन सही हो जाएगा कि नेपोलियन का पराजय 1815 ईस्वी में हुआ था। अगला देख लीजिए, राष्ट्रवाद का प्रारंभ सर्वप्रथम किस देश से हुआ था? तो ये भी प्रश्न आपको एकदम याद हो गया होगा। राष्ट्रवाद का जो प्रारंभ सर्वप्रथम जो हुआ था फ्रांस देश से हुआ था, तो इसका सही जवाब ग वाला ऑप्शन सही हो जाएगा। अगला देखिए कि आर्थिक महामंदी का प्रारंभ कब से हुआ था? तो आर्थिक महामंदी का जो प्रारंभ हुआ था उन्नीस सौ उनतीस ईस्वी से हुआ था। अगला, निम्नलिखित में से कौन सा संघीय सूची का विषय है? तो संघीय सूची का विषय जो होता है आपका रक्षा आता है, तो इस प्रश्न का सही जवाब क वाला ऑप्शन सही हो जाएगा। ये रक्षा जो होता है संघीय सूची के अंतर्गत आता है। यहाँ पे देखिए कृषि जो होता है आपको कहाँ पे आता है? तो ये आता है आपके राज्य सूची के अंतर्गत, जबकि शिक्षा को याद रखिएगा कि समवर्ती सूची के अंतर्गत आता है, ठीक है। तो जितने प्रश्न बता रहे हैं साथ में इन प्रश्नों को भी ध्यान से देख के याद रखिए। अगला प्रश्न देखिए, बेल्जियम की सामुदायिक सरकार में निम्नलिखित में निम्नलिखित में से किसके मध्य सत्ता में साझेदारी, ठीक है, है? तो देखिए इस प्रश्न का सही जवाब हो जाएगा कि विभिन्न सामाजिक समूहों के मध्य। तो इस प्रश्न का सही जवाब क वाला ऑप्शन याद रखिएगा कि बेल्जियम, बेल्जियम की सामुदायिक सरकार में निम्नलिखित में से किसके मध्य सत्ता में साझेदारी है? तो विभिन्न सामाजिक समूहों के मध्य। देखिए अगला प्रश्न यहाँ पे ध्यान दीजिएगा, निम्न में से किस प्रदेश में सीढ़ीदार खेती होती है? तो सीढ़ीदार खेती कहाँ पे होती है? तो आप सभी को पता है कि सीढ़ीदार खेती आपका उत्तराखंड में होता है। तो इस प्रश्न का सही जवाब क्या होगा? घ वाला ऑप्शन सही हो जाएगा, उत्तराखंड। निम्नलिखित में से कृषि को किस क्षेत्र के अंतर्गत रखा गया है? तो देखिए आपको प्रश्न अभी बताया है, तो कहाँ पर रखा गया है? कृषि को प्राथमिक क्षेत्र के अंतर्गत रखा गया है। अगला प्रश्न देखिए, निम्नलिखित में से किसकी अधिक मात्रा जलोढ़ मिट्टी में पाई जाती है। तो जलोढ़ मिट्टी में क्या सबसे अधिक मात्रा में पाई जाती है? तो यहाँ पे ऑप्शन में देखिए पोटास, फास्फोरस, चूना, तो ये सभी जो होता है आपका जलोढ़ मिट्टी में पाई जाती है। तो इसका सही जवाब घ वाला ऑप्शन सही हो जाएगा। अगला प्रश्न देखिए, एंथ्रासाइट का संबंध किस खनिज से है? देखिए यहाँ पे जो आपका एंथ्रासाइट है, एंथ्रासाइट आपका कोयले का एक अच्छा प्रकार माना जाता है। तो एंथ्रासाइट क्या है आपका? घ, मतलब कोयले से संबंधित है। अगला देखिए, भारत में कितने प्रतिशत लोग अनौपचारिक स्रोतों, ठीक है, इसको याद रखिएगा, अनौपचारिक स्रोतों से ऋण प्राप्त करते हैं। तो ये होता है पचासी प्रतिशत, पचासी प्रतिशत जो लोग होते हैं अनौपचारिक रूप से ऋण प्राप्त करते हैं। अगला प्रश्न, विश्व व्यापार संगठन का मुख्यालय कहाँ पर स्थित है? तो विश्व व्यापार, देखिए ध्यान दीजिएगा कि विश्व व्यापार यहाँ पे कहा गया है। तो विश्व व्यापार संगठन का मुख्यालय जो है आपका जिनेवा में है। तो इसका सही जवाब ग वाला ऑप्शन याद रखिएगा। देखिए अगला सेट का जो प्रश्न है, देखिए बार बार जो प्रश्न आएगा ना तो आप देखते रहेंगे तो सभी प्रश्न आपको एकदम दिमाग में छप जाएगा। देखिए निम्नलिखित में से यह किसका कथन है? जब फ्रांस छींकता है तो बाकी यूरोप को सर्दी जुकाम हो जाता है। तो किसने कहा था? तो ये कहा था आपका, देखिए इसका किसने कहा था? मैटरनिक साहब ने कहा था। तो ये प्रश्न आपको कई बार करा चुके हैं। अगला देखिए, सविनय अवज्ञा आंदोलन की शुरुआत किस महत्वपूर्ण घटना के साथ हुई थी? यहाँ पे ध्यान दीजिए, सविनय अवज्ञा आंदोलन कब प्रारंभ किया गया था, क्यों प्रारंभ किया गया था? ये नमक कानून तोड़ने के खिलाफ सविनय अवज्ञा आंदोलन आपका प्रारंभ हुआ था। तो इसका सही जवाब ख वाला ऑप्शन सही है। अगला देखिए, भारत में सर्वाधिक बोली जाने वाली भाषा कौन सी है? तो भारत में सर्वाधिक बोली जाने वाली जो भाषा है आपका हिंदी है। काले दस्ताने और बंधी मुट्ठियाँ किसके प्रतीक होते हैं? तो काले दस्ताने और जो बंधी मुट्ठियाँ होती हैं ये आपके क्या होते हैं? शांति के प्रतीक होते हैं। इसका सही जवाब ख वाला ऑप्शन सही हो जाएगा। अगला प्रश्न देखिए यहाँ पे, निम्नलिखित में से किस दे, किसी एक देश को छोड़कर हर जगह तानाशाही पर लोकतंत्र को प्राथमिकता दी जाती है? तो ये आपका होता है पाकिस्तान में। देखिए भारत, नेपाल, श्रीलंका का छोड़ दिया जाए तो ये आपका पाकिस्तान में आता है तानाशाही लोकतंत्र, ठीक है। अगला, लोकतांत्रिक व्यवस्था की राजनीति और सामाजिक असमानताओं के बारे में किए गए अध्ययन बताते हैं। तो देखिए ऑप्शन को पढ़ लीजिए कि लोकतंत्र और विकास साथ साथ चलते हैं, लोकतांत्रिक व्यवस्था में असमानताएं बनी रहती है और तानाशाही तानाशाही में असमानताएं नहीं होती है, तानाशाही लोकतंत्र से बेहतर है। तो देखिए लोकतांत्रिक व्यवस्था की राजनीतिक और सामाजिक असमानता के बारे में किए गए किए गए अध्ययन बताते हैं। जो असमानताएं होती हैं ये होता है लोकतांत्रिक व्यवस्था में असमानताएं बनी रहती है, ठीक है। तो इसका प्रश्न सही जवाब बी वाला ऑप्शन, मतलब घ वाला ऑप्शन सही हो जाएगा, ठीक है। आप देख सकते हैं इस प्रश्न को।
अगला प्रश्न देख लीजिए आप, चाय की खेती के लिए कौन सी मिट्टी उपयुक्त होती है? चाय की खेती के लिए जो उपयुक्त मिट्टी मानी जाती है होती है पर्वतीय मिट्टी, ठीक है। अगला प्रश्न, निम्नलिखित में से किस राज्य में सीढ़ीदार खेती होती है? तो यह भी प्रश्न बताएँ, उत्तराखंड में सीढ़ीदार खेती होती है। पश्चिमी रेलवे का मुख्यालय कहाँ पर है? तो पश्चिमी रेलवे का जो मुख्यालय होता है आपका मुंबई, यानी कि पश्चिम में देखा जाए तो मुंबई आपका है, तो पश्चिमी रेलवे का मुख्यालय मुंबई में है, जबकि दिल्ली, कोलकाता, अमृतसर ये आपका उत्तरी साइड में पड़ता है, ठीक है। इसके सापेक्ष देखा जाए तो निम्नलिखित में से कौन सा विकसित देश आपको बताना है कि विकसित देश इसमें से कौन सा है? तो विकसित देश आपका फ्रांस जो है एक विकसित देश के अंतर्गत आता है, जबकि भारत हुआ, बांग्लादेश हुआ, ब्राजील ये एक विकासशील देश के अंतर्गत आते हैं। अगला प्रश्न आप देख लीजिए, भारत में जीविका का प्रमुख स्रोत क्या होता है? तो भारत में जीविका का जो प्रमुख स्रोत है कृषि को माना जाता है, तो इसका सही जवाब ख वाला ऑप्शन सही हो जाएगा। भारतीय रिजर्व बैंक की स्थापना कब की गई थी? तो भारतीय रिजर्व बैंक की जो स्थापना हुआ था 1935 में हुआ था। तो इस प्रश्न का सही जवाब क वाला ऑप्शन सही हो जाएगा आपका। देखिए आपका अगला नंबर का प्रश्न है जो अगला सेट का है, जूसेपी मेसिनी द्वारा स्थापित गुप्त संगठन का नाम बताना है। तो कौन सा जूसेपी मेसिनी ने संगठन बनाया था? तो यंग इटली। तो इस प्रश्न का सही जवाब क वाला ऑप्शन सही है। फ्रांस की क्रांति कब हुई थी? तो फ्रांस की क्रांति आप सभी को अब तक याद हो गया होगा, सत्रह सौ नवासी में हुआ था। तो इस प्रश्न का सही जवाब ख वाला ऑप्शन सही है। हिंद स्वराज पुस्तक के लेखक कौन है? तो हिंद स्वराज पुस्तक के लेखक महात्मा गांधी जी है। देखिए बार बार ये प्रश्न आ रहा है, ये प्रश्न आपको कई बार करा चुके हैं, ठीक है। अगला प्रश्न देखिए आप, प्रथम विश्व युद्ध प्रारंभ हुआ था तो 1914 ईस्वी में आपका प्रथम विश्व प्रारंभ हुआ था, ठीक है। समवर्ती सूची से संबंधित विषय नहीं है, यानी समवर्ती सूची के अंतर्गत क्या नहीं आता है? तो देखिए यहाँ पे शिक्षा हो गया, वन आ गया, उत्तराधिकारी आ गया, ये आपके समवर्ती सूची के अंतर्गत आते हैं, जबकि विदेशी मामले जो होते हैं आपके समवर्ती सूची के अंतर्गत नहीं आते हैं। विदेशी जो मामले होते हैं आपके संघ सूची के अंतर्गत आते हैं। संविधान के अनुसार भारत का राजभाषा है, तो संविधान के अनुसार देखा जाए तो राजभाषा कौन सा है? हिंदी को राजभाषा माना जा गया है, ठीक है। अगला प्रश्न यहाँ पे देख लीजिए पंद्रह नंबर का, निम्नलिखित में से कौन सा खनिज आधारभूत है? तो लौह अयस्क जो होता है खनिज आधारभूत माना जाता है। अगला प्रश्न देख लीजिए, निम्नलिखित में से कौन सा ऊर्जा का परंपरागत स्रोत है? तो ऊर्जा का जो परंपरागत स्रोत आता है तो वो होता है कोयला, यानी परंपरा से यही चला आ रहा है तो परंपरागत ऊर्जा स्रोत कोयला होता है। अगला प्रश्न आप देख लीजिए, विश्व व्यापार संगठन की स्थापना निम्नलिखित में से किस वर्ष हुआ था? तो विश्व व्यापार संगठन की जो स्थापना हुआ था तो आपका किस वर्ष हुआ था ये बताना है। तो ये हुआ था आपका उन्नीस सौ पंचानवे ईस्वी में। तो इस प्रश्न का सही जवाब ख वाला ऑप्शन सही हो जाएगा।
अगला, भारत में वायु परिवहन का राष्ट्रीयकरण कब किया गया था? तो भारत में वायु परिवहन का राष्ट्रीयकरण उन्नीस सौ तिरपन ईस्वी में किया गया था। तो इसका भी प्रश्न का सही जवाब ख वाला ऑप्शन सही है। अगला प्रश्न देखिए यहाँ पे कि निम्नलिखित में से इस्पात बनाने में किस खनिज का प्रयोग किया जाता है? देखिए आपको इस्पात बनाना है तो आपको मैंगनीज खनिज का प्रयोग करना पड़ेगा, तो इसका सही जवाब ख वाला ऑप्शन सही हो जाएगा। अगला प्रश्न देख लीजिए आप, निम्नलिखित में से भारत प्रमुख रूप से किसका आयात करा करता है? तो आयात का मतलब होता है किसी दूसरे देश से वस्तुओं को अपने देश में मंगाना। तो यह कच्चा पेट्रोल जो होता है भारत दूसरे देश से अपने देश में मंगाता रहता है, तो ये करता है भारत आयात। ठीक है, देखिए आपका अगला सेट जो है, फ्रांस की क्रांति कब हुई थी? तो सत्रह सौ नवासी ईस्वी में फ्रांस की क्रांति हुई थी। जर्मन संस्कृति में बॉक्सजिस्ट का आशय है, तो ये भी आपको कई बार करा चुके हैं कि बॉक्सजिस्ट का आशय राष्ट्र से संबंधित है। संसदीय प्रजातंत्र की स्थापना किस देश में सर्वप्रथम हुई थी? तो संसदीय प्रजातंत्र की स्थापना जो आपका हुआ था ये हुआ था इंग्लैंड में। चौरी चौरा कांड किस वर्ष घटित हुआ था? तो 1922 ईस्वी में चौरी चौरा कांड हुआ था। निम्नलिखित में से क्या राज्य सूची का विषय नहीं है? तो यहाँ पे पूछा है राज्य सूची का विषय इसमें से क्या नहीं है। तो यहाँ पे देखिए पुलिस दिया है, फिर इसके बाद आपका दिया है कि कृषि और सिंचाई, फिर इसके बाद मुद्रा। तो देखिए आपका राज्य सूची के अंतर्गत आपका पुलिस, कृषि और सिंचाई तीनों राज्य सूची के अंतर्गत आते हैं, जबकि मुद्रा आपका राज्य सूची के अंतर्गत नहीं आता है। ठीक है, अगला प्रश्न आप देखिए, भारत संघ में अवशिष्ट शक्तियां किसमें है? तो अवशिष्ट शक्तियां जो है राज्य में भी है और संघ में भी है। तो इस प्रश्न का सही जवाब ग वाला ऑप्शन सही होगा आपका। अगला प्रश्न यहाँ पे देख लीजिए, किसी देश के विकास को निर्धारित करने का आधार है। किसी व्यक्ति का किसी किसी देश के विकास का निर्धारण करना है तो क्या देखना पड़ेगा? स्वास्थ्य और शिक्षा का स्तर, प्रति व्यक्ति आय और व्यक्तियों का साक्षरता दर, ये सभी देखना पड़ता है। ठीक है, सेवा क्षेत्र निम्नलिखित में से किस क्षेत्र में सम्मिलित किया गया है? तो देखिए सेवा क्षेत्र आपको कई बार करा चुके हैं, सेवा क्षेत्र आपका तृतीय क्षेत्र के अंतर्गत आता है। तो इसका सही जवाब क्या हो जाएगा? ग वाला ऑप्शन सही हो जाएगा। अगला प्रश्न देखिए, निम्नलिखित में से कौन सा ग्रामीण क्षेत्र में विकास का लक्ष्य है? तो ग्रामीण क्षेत्र में देखिए यहाँ पे ध्यान दीजिएगा कि ग्रामीण क्षेत्र में कह रहा है तो ये क्या होगा कि नियमित कार्य को देखा जाता है, उपज उपज की उचित कीमत, बेहतर मजदूरी होना चाहिए। तो ये होता है आपका सभी प्रश्न, इसका सही जवाब हो जाएगा। अगला प्रश्न यहाँ पे देख लीजिए, बांधों को डाट डाट भी कहा जाता है। तो बांध को क्या कहा जाता है? तो बहुउद्देशीय परियोजना कहा जाता है। तो इस प्रश्न का सही जवाब आपका क्या हो जाएगा? क वाला बांधों को बहुउद्देशीय परियोजना कहा जाता है।
दो राज्यों के बीच वस्तुओं का आदान प्रदान कहलाता है। तो दो राज्यों, देखिए यहाँ पे राज्य दिया है, यदि देश कहता तो अंतर्राष्ट्रीय व्यापार हो जाता, जब राज्य कहेगा तो राज्य के अंतर्गत क्या आपका ऑप्शन सही होगा, तो ये हो जाएगा आपका, देखिए अंतर्राष्ट्रीय, और यहाँ पे क्या होगा, आंतरिक व्यापार हो जाएगा। ठीक है, ठीक है, तो इसका सही जवाब ग वाला ऑप्शन सही हो जाएगा आपका। अगला देखिए, निम्नलिखित में से परिवहन का कौन सा साधन अति दुर्गम स्थानों के लिए अत्यंत आवश्यक है? अति दुर्गम स्थानों पर जाना है तो वहाँ के लिए आपको वायु परिवहन प्रयोग करना पड़ेगा। तो यहाँ पे वायु परिवहन है, जैसे पहाड़ और हुआ, एक समुद्र के उस पार जाना है तो वायु परिवहन प्रयोग करेंगे आप, ठीक है, और ये सिंपल भी माना जाता है। देखिए आपका अगला नंबर का सेट है कि वर्तमान समय में भारतीय संघ में कितने केंद्र शासित प्रदेश है? तो वर्तमान समय में टोटल आठ केंद्र शासित प्रदेश है। पुनर्जागरण का युग का अभ्युदय किस देश से हुआ था? तो ये हुआ था आपका इटली देश से। विश्व व्यापार संगठन की स्थापना कहाँ पर हुई थी? तो विश्व व्यापार संगठन की जो स्थापना हुआ था आपका हुआ था न्यूयॉर्क से। मानव विकास अधिकार दिवस कब मनाया जाता है? तो मानव अधिकार अधिकार दिवस जो मनाया जाता है दस दिसंबर को मनाया जाता है। तो इस प्रश्न का सही जवाब अ वाला ऑप्शन सही होगा। राष्ट्रवाद का प्रारंभ जिस देश से हुआ वह है, तो राष्ट्रवाद का जो प्रारंभ हुआ था कहाँ से हुआ था? तो ये फ्रांस से हुआ था। देखिए अगला प्रश्न आपका है कि असहयोग आंदोलन का मुख्य कारण क्या था? तो ये था आपका रॉलेट एक्ट। तो असहयोग आंदोलन का जो मुख्य कारण था आपका रॉलेट एक्ट था। ठीक है, अगला प्रश्न देखिए, चिपको आंदोलन संबंधित है, तो चिपको आंदोलन आपका वन से संबंधित है। कपास की खेती के लिए सबसे उचित भूमि कौन सा है? तो कपास की खेती करना है तो काली मिट्टी में किया जाता है। इनमें से कौन सी रबी की फसल है? तो रबी की फसल के अंतर्गत आता है दाल। क्या आएगा आपका रबी की फसल के अंतर्गत? दाल आ जाएगा। इसके अलावा रबी की फसल के अंतर्गत आपका आता है चना आ गया, सरसों आ गया, गेहूं आ गया। ये सभी प्रश्न को साथ में याद रखिएगा। भारत में उपभोक्ता संरक्षण अधिनियम कब लागू हुआ था? तो भारत में उपभोक्ता संरक्षण अधिनियम जो लागू हुआ था उन्नीस सौ छियासी ईस्वी में लागू हुआ था। अगला प्रश्न देखिए, निम्न में से आधारभूत उद्योग कौन सा होता है? तो आधारभूत जो उद्योग देखा जाता है तो लौह एवं इस्पात आता है इसके अंतर्गत। ठीक है, भारत में करेंसी नोट जारी करने का अधिकार किसके पास है? तो ये है आपका रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया के पास। ठीक है, तो सभी प्रश्नों को आप देख लीजिए एक बार। अगला प्रश्न देखिए, महात्मा गांधी दक्षिण अफ्रीका से वापस कब लौटे थे? तो ये उन्नीस सौ पंद्रह ईस्वी में लौटे थे। तो इस प्रश्न का सही जवाब उन्नीस सौ पंद्रह। अगला, जर्मनी की एकीकरण में मुख्य भूमिका किसकी थी? तो जर्मनी के एकीकरण जब हुआ था तो उसमें ऑटो वॉन बिस्मार्क की मुख्य भूमिका थी। तो इसका सही जवाब ख वाला ऑप्शन सही है। नेपोलियन का संबंध किस देश से है? तो नेपोलियन का जो संबंध आपको फ्रांस देश से है। तो इस प्रश्न का सही जवाब ग वाला ऑप्शन सही है।
अगला प्रश्न आप ध्यान दीजिएगा, सविनय अवज्ञा आंदोलन में महात्मा गांधी जी ने नमक को अत्यधिक महत्व क्यों दिया? ऑप्शन है, नमक का प्रयोग अमीर गरीब सभी कर सकते इसके लिए, यह भोजन का अभिन्न हिस्सा इसके लिए, नमक तैयार करने पर सरकार का अधिकार था इसके लिए। देखिए इन तीनों में से किसी के लिए नहीं था, तो इसका सही जवाब घ वाला ऑप्शन सही हो जाएगा। निम्नलिखित में से कौन सा संघीय राज्य नहीं है? तो यहाँ पे संघीय राज्य आपको बताना, तो दिल्ली क्या होता है, एक संघीय राज्य के अंतर्गत नहीं आता है। नेपाल में लोकतंत्र की स्थापना कब हुई थी? तो नेपाल में लोकतंत्र की स्थापना वर्ष 2005 में हुआ था। तो इसका सही जवाब क वाला ऑप्शन सही हो जाएगा। देखिए अगला प्रश्न आपका है, निम्नलिखित में से कौन से दो दूरस्थ और स्थित स्थान पूर्व पश्चिम गलियारा द्वारा आपस में जो जोड़ते हैं? तो देखिए यहाँ पे इसका सही जवाब क्या हो जाएगा, सिलचर पोरबंदर होगा। क्या होगा? सिलचर पोरबंदर, तो ख वाला ऑप्शन सही हो जाएगा। अगला, निम्नलिखित में से किस वर्ष महात्मा गांधी राष्ट्रीय ग्रामीण रोजगार गारंटी एक्ट चलाई गई? यहाँ पे पूरा नाम याद रखिएगा, महात्मा गांधी राष्ट्रीय ग्रामीण रोजगार गारंटी एक्ट कब चलाया गया था? तो ये चलाया गया था आपका 2005 में। सलाल बांध किस नदी पर है? तो सलाल बांध आपका देखिए बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन भी है, सलाल बांध जो है आपका चिनाब नदी पर है, ठीक है। अगला प्रश्न देखिए, भारत में पवन ऊर्जा का विशाल केंद्र कहाँ पर है? आपको ये बताना है। तो भारत में पवन ऊर्जा का विशाल केंद्र जो है आपका पश्च, ये है आपका उत्तराखंड में। कहाँ पे? उत्तराखंड में। तो पवन ऊर्जा कहाँ पे है? तो आपको उत्तराखंड याद रखिएगा। अगला है कि सुंदरवन राष्ट्रीय पार्क किस राज्य में स्थित है? तो ये आपको पश्चिम बंगाल। अगला, निम्नलिखित में से किस वस्तु का निर्यातक भारत नहीं है? यानी भारत किसका निर्यात नहीं करता है? तो उर्वरक जो होता है इसका निर्यात नहीं करता है, ठीक है। देखिए अगला सेट देख लीजिए आप, राष्ट्रवाद का प्रारंभ किस देश से हुआ था? तो ये प्रश्न तो कई बार रिपीट हो गया, फ्रांस से। असहयोग आंदोलन का मुख्य कारण क्या था? तो असहयोग आंदोलन का मुख्य कारण जो था प्रथम विश्व युद्ध था। इसका सही जवाब क्या होगा? ख वाला ऑप्शन सही हो जाएगा। देखिए असहयोग आंदोलन का जो मुख्य कारण क्या था? तो रोलेट एक्ट भी, दोनों ऑप्शन सही है, क और ख दोनों ऑप्शन है सही है। तो असहयोग आंदोलन का मुख्य कारण इन दोनों ऑप्शन, रोलेट एक्ट भी था और प्रथम विश्व युद्ध। लेकिन इन दोनों में से जो आपको लगाना होगा ये लगाइएगा, रोलेट एक्ट लगाइएगा ना। असहयोग आंदोलन का मुख्य कारण क्या था? तो रोलेट एक्ट लगाइएगा आप लोग। करो या मरो का नारा किसने दिया था? तो महात्मा गांधी जी ने दिया था। इटली का एकीकरण किसके नेतृत्व में किया गया था? तो इटली का जो एकीकरण है किसके नेतृत्व में किया गया था? तो ये किया गया था जूसेप गरीबाल्डी के द्वारा। तो इसका सही जब क वाला ऑप्शन सही होगा आपका। अगला प्रश्न आप ध्यान दीजिएगा कि भारत में कुल कितने संघीय राज्य हैं? तो 28 है। निम्नलिखित में से कौन सा राजनीतिक दल राष्ट्रीय पा, राष्ट्रीय पार्टी नहीं है? यहाँ पर राष्ट्रीय पार्टी नहीं है बताना है। तो समाजवादी पार्टी जो होता है एक राष्ट्रीय पार्टी के अंतर्गत नहीं आता है।
देखिए अगला प्रश्न, निम्नलिखित में से किस राज्य में काली मिट्टी पाई जाती है? तो देखिए आपको महाराष्ट्र और गुजरात दो राज्य ही बता रहे हैं जहाँ पे काली मिट्टी पाई जाती है। तो यहाँ पे ख वाला ऑप्शन सही हो जाएगा। निम्नलिखित में से कौन सी रेशेदार फसल है? आपको रेशेदार फसल बताना है। तो यहाँ पे आपका सही जवाब हो जाएगा जूट। जूट एक क्या है? रेशेदार फसल के अंतर्गत आता है। ठीक है, अब अगला प्रश्न यहाँ पे ध्यान दीजिएगा। देखिए अगला प्रश्न आपका क्या है, निम्नलिखित में से कौन सा नगर भारत की इलेक्ट्रॉनिक राजधानी के रूप में जाना जाता है? तो इलेक्ट्रॉनिक राजधानी के रूप में जो जाना जाता है आपका बंगलुरु को जाना जाता है। किसको? तो बंगलुरु को। निम्नलिखित में से कौन सा पत्तन देश के पूर्वी तट पर स्थित है? तो बंदर, यहाँ पे क्या पूछा, पूर्वी तट पर आपसे पूछा है ना, तो पूर्वी तट पर जो आपका है विशाखापट्टनम, इसको याद रखिएगा, ये बंदरगाह है। ठीक है, मुद्रा का निर्गमन किसके द्वारा किया जाता है? तो मुद्रा का जो निर्गमन होता है भारतीय रिजर्व बैंक के द्वारा किया जाता है। विदेशी व्यापार किनके मध्य होता है? तो विदेशी व्यापार जो होता है दो देशों के मध्य में होता है। तो इस पर दो देश कहाँ पे है? तो यहाँ पे क वाला ऑप्शन सही हो जाएगा। विदेशी व्यापार कहेगा तो दो देशों के बीच में किया जाने वाला व्यापार विदेशी व्यापार कहलाता है। देखिए आपका अगला सेट है कि 1848 में फ्रांसीसी राज्य क्रांति के फलस्वरूप क्या था? तो यहाँ पे जब 1848 ईस्वी की फ्रांसीसी जो क्रांति हुआ था उस समय आपके गणतंत्र की स्थापना हुआ, हुआ था। ठीक है, अगला महामंदी का प्रारंभ कब हुआ था? तो उन्नीस सौ उनतीस ईस्वी याद रखिए। वंदे मातरम गीत के लेखक कौन है? तो बंकिम चंद्र चटर्जी जी हैं। तो वंदे मातरम गीत के लेखक बंकिम चंद्र चटर्जी। देखिए अगला है कि पेरियार गोस्वामी नायकर कौन थे? तो पेरियार रामस्वामी नायकर जो थे एक समाज सुधारक थे। तो इसका सही जब ग वाला ऑप्शन सही हो जाएगा। धर्मनिरपेक्ष राज्य में क्या होता है? तो धर्मनिरपेक्ष जो राज्य होता है उसमें सभी धर्मों को समान साझा मिलता है। तो इसका सही जवाब घ वाला ऑप्शन सही हो जाएगा। इसके अलावा देखिए आप अगला यहाँ पे है आपका भारत में पंचायती राज की स्थापना कब हुआ था? तो भारत में पंचायती राज की स्थापना उन्नीस सौ बानवे में हुआ था। ठीक है, देखिए अगला प्रश्न जो है, निम्नलिखित में से कौन सा अजैविक संसाधन है? ठीक है, अजैविक मतलब समझ लीजिए जिसमें जान नहीं होता, जो निर्जीव होता है। अजैविक से याद रखिए जिस जो निर्जीव होता है वही अजैविक संसाधन हो जाता है। जैसे चट्टान क्या है, एक अजैविक संसाधन है। निम्नलिखित में से कौन सा खरीफ की फसल है? तो खरीफ की फसल बार बार बताते चले आ रहे हैं कि धान क्या है आपका, धान हो गया और साथ में आपका क्या हो गया, कपास हो गया। ठीक है, धान और कपास क्या होता है, खरीफ की फसल कहलाती है। तो इसका सही जवाब ये आपका घ वाला ऑप्शन सही होगा।
एक वस्तु का अधिकांशतः प्राकृतिक प्रक्रिया से उत्पादन कहा जाता है। तो जब प्रक्रिया का उत्पादन होगा तो ये किसमें आएगा? द्वितीय क्षेत्र में आता है। तो इसका सही जवाब आपको क्या हो जाएगा? ख वाला ऑप्शन सही है। झारखंड का कोडरमा अग्रम उत्पादक है। तो कोडरमा किसका उत्पादन करता है? तो जो कोडरमा होता है आपका, ठीक है, अभ्रक का उत्पादन करता है। तो इसका सही जवाब क वाला ऑप्शन सही हो जाएगा। पंजाब में भूमि निम्नीकरण का मुख्य कारण क्या है? तो पंजाब में भूमि भूमि निम्नीकरण का जो मुख्य कारण कारण है, इसमें देखा जाए तो अति पशु चारण हो जाएगा, ठीक है। देखिए आप इस प्रश्न को थोड़ा सही कीजिएगा, अत्यधिक सिंचाई होगा, क्या होगा? अत्यधिक सिंचाई, ये ऑप्शन नहीं होगा, ठीक है। निम्न में से किस राज्य की प्रति व्यक्ति आय सर्वाधिक है? तो यहाँ पे बताना किस किसका है, तो प्रति व्यक्ति आय सर्वाधिक तो ये है आपका हरियाणा का, ठीक है। अगला प्रश्न देख लीजिए आप लोग, फ्रांस में गणतंत्र की घोषणा कब हुआ था? तो फ्रांस में गणतंत्र की घोषणा अठारह अठारह सौ पंद्रह ईस्वी में हुआ था। गुलामगिरी का लेखक कौन था? तो गुलामगिरी के जो लेखक थे आपके ज्योतिबा फूले साहब थे। तो इसका सही जवाब ब वाला ऑप्शन सही होगा। देखिए यहाँ पे भारत वापस आने पर गांधी जी ने पहला सत्याग्रह कहाँ पे किया था? तो चंपारण में किया था। पहला सत्याग्रह महात्मा गांधी जी के द्वारा चंपारण में किया गया था। संविधान की आठवीं अनुसूची में कितनी भाषाएँ? तो बाईस भाषाएँ हैं। निम्नलिखित में किससे किसमें महिलाओं के लिए आरक्षण सुनिश्चित है? तो पंचायती राज व्यवस्था में महिलाओं के लिए आरक्षण प्राप्त है, ठीक है। संविधान में उल्लेखित तीन सूचियों में से निम्नलिखित में से कौन सा विषय समवर्ती सूची में शामिल है? तो आपकी शिक्षा जो होता है समवर्ती सूची में आता है। अगला प्रश्न देखिए, निम्नलिखित में से कौन सा नवीकरण योग्य संसाधन नहीं है? तो यहाँ पे जो आपका होता है नवीकरण योग्य संसाधन, जो जीवाश्म ईंधन होता है, ये नवीकरण योग्य संसाधन के अंतर्गत नहीं आता है, ठीक है। निम्नलिखित में से कौन सा रेशेदार फसल है? तो रेशेदार फसल आपका जूट है। अगला प्रश्न देखिए, अर्थव्यवस्था के सार्वजनिक तथा निजी क्षेत्र निम्नलिखित में से किस आधार पर विभाजित किया गया है? तो ये जो किया गया है आपका उद्यमों के स्वामित्व के आधार पर किया गया है, ठीक है। झरिया प्रसिद्ध है, तो झरिया क्या है आपका कोयले के लिए प्रसिद्ध है। तो इस प्रश्न का सही जवाब ब वाला ऑप्शन सही हो जाएगा कि झरिया जो है तो कोयले के लिए प्रसिद्ध है। लाल पीली मिट्टी पाई जाती है, तो लाल पीली मिट्टी कहाँ पे पाई जाती है? तो दक्कन का जो पठार होता है उसमें लाल पीली मिट्टी पाई जाती है आपका, ठीक है। निम्नलिखित में निम्नलिखित देशों में से किस देश का मानव विकास सूचकांक 2016 के अनुसार भारत से बेहतर देखा गया है? तो वह है आपका श्रीलंका देश का।
देखिए यहाँ पे महात्मा गांधी जी अफ्रीका से वापस कब आए थे? तो 1915 ईस्वी में आए थे। संघात्मक शासन प्रणाली में अधिकारों का विभाजन होता है, तो अधिकारों का जो विभाजन होता है राज्य और केंद्र के बीच होता है, तो केंद्र और राज्यों के मध्य होता है। तो इस प्रश्न का सही जवाब अ वाला ऑप्शन सही हो जाएगा। औद्योगिक क्रांति किस देश में प्रारंभ हुई थी? तो देखिए यहाँ पे औद्योगिक क्रांति पूछा है, तो औद्योगिक जो क्रांति प्रारंभ हुआ था ये आपका इंग्लैंड में हुआ था। तो इसका सही जवाब सवाल ऑप्शन सही हो जाएगा। अगला देखिए नेपोलियन का संबंध किस देश से था? तो नेपोलियन का संबंध जो आपका था फ्रांस देश से था। तो इसका सही जवाब सवाल ऑप्शन सही हो जाएगा, याद रखिएगा नेपोलियन का संबंध फ्रांस देश से था। संयुक्त राष्ट्र संघ का मुख्यालय कहाँ पर है? तो संयुक्त राष्ट्र संघ का जो मुख्यालय आपका है ये न्यूयॉर्क में है। तो इसका सही जवाब सवाल ऑप्शन सही है। सविनय अवज्ञा आंदोलन कब चलाया गया था? तो सविनय अवज्ञा आंदोलन 1930 में चलाया गया था। जबकि असहयोग आंदोलन पूछता तो कब बताते? 1920 में। तो यहाँ पे सविनय अवज्ञा आंदोलन तो 1930 में आप बताइएगा। देखिए अगला प्रश्न खंड ख का है कि भूमि एक संसाधन है, तो भूमि क्या है? एक प्राकृतिक संसाधन है। तो इसका सही जवाब अव्वल ऑप्शन सही होगा। देखिए यहाँ पे अगला प्रश्न, निम्नलिखित में से एक मिट्टी प्रकार नहीं है। मिट्टी का यहाँ पे प्रकार जो है नहीं है, तो वो है आपका सीमेंट। सीमेंट एक मिट्टी नहीं है। भूदान आंदोलन किसके द्वारा आरंभ किया गया था? तो जो भूदान आंदोलन है इसका सही जवाब जो आपका होगा विनोबा भावे, ठीक है। भूदान आंदोलन विनोबा भावे के द्वारा आरंभ किया गया था। सर्वप्रथम विश्व व्यापार संगठन किसके द्वारा शुरू हुआ था? तो विश्व व्यापार संगठन जो शुरू हुआ था विकसित देशों के द्वारा शुरू हुआ था। निम्नलिखित में से कौन सी रबी की फसल है? तो रबी की फसल आपको कई बार बता दिए, गेहूं है। मुंबई हाई प्रसिद्ध है, तो मुंबई हाई किसके लिए प्रसिद्ध है? तो तेल शोधक कारखानों के लिए प्रसिद्ध है, ठीक है।
देखिए पहला प्रश्न आपसे पूछा जाता है कि नील की खेती करने वाले किसानों का आंदोलन कहाँ से प्रारंभ हुआ था? ये था आपका चंपारण, और साथ में याद रखिए चंपारण पड़ता है बिहार में। अब देखिए मानचित्र पे आप कैसे भरेंगे, तो यह है आपके सामने मानचित्र, यह है आपका उत्तर प्रदेश, यह है आपका बिहार। यहाँ पे आप क्या कीजिए, यहाँ से आप यहाँ से खींचिएगा, ठीक है, और ये क्या भर दीजिएगा चंपारण, चंपारण, ठीक है। यहाँ पे आपका क्या बिहार में क्या है चंपारण। तो आप सीधे प्रश्न को याद रखिएगा कि आपसे बोर्ड के एग्जाम पूछेगा नील की खेती करने वाले किसानों का आंदोलन कहाँ से हुआ था, तो चंपारण बिहार से। पहला प्रश्न ये लिख लीजिए। आप कॉपी भी क्या कीजिए कि इसे एक बार सिर्फ लिख लीजिए, आपको ये प्रश्न याद हो जाएगा, लिखते लिखते याद हो जाएगा। देखिए अगला प्रश्न आपसे पूछा जाता है कि किसान सत्याग्रह, सीधे प्रश्न आपसे पूछेगा कि वह स्थान बताइए जहां से किसान सत्याग्रह आंदोलन प्रारंभ हुआ था। तो ये आपका हुआ था खेड़ा, और खेड़ा कहाँ पे है, तो आपका गुजरात में है। तब देखिए इस प्रश्न को कैसे भरेंगे, तो यह है आपके सामने मानचित्र। देखिए आपको बार बार जब मानचित्र देखेंगे तो ये मानचित्र एकदम आपके दिमाग में छप जाएगा, इसीलिए आप बार बार देखिए और बार बार जो भरा रहे हैं उसको देखिए।
देखिए ये है आपका गुजरात। गुजरात में यहाँ पे पड़ता है खेड़ा, यहाँ से आप लिख सकते हैं खेड़ा। ठीक है, सिर्फ एक बार देख लीजिए, एक बार देखेंगे तो आपको पूरा याद हो जाएगा। अगला प्रश्न देखिए आप, आपसे प्रश्न पूछता है कि वह स्थान बताइए जहां से सूती मिल श्रमिकों का सत्याग्रह प्रारंभ हुआ था। तो सूती मिल श्रमिकों का सत्याग्रह कहाँ से हुआ था? तो ये हुआ था आपका अहमदाबाद गुजरात में, यानी अहमदाबाद से हुआ था और अहमदाबाद पड़ता है गुजरात में। तो देखिए ये आपके सामने मानचित्र है, ये आपका गुजरात और यहीं पे पड़ता है आपका इसके बगल में अहमदाबाद। यहाँ से लिख सकते हैं अहमदाबाद, अहमदाबाद। ठीक है, यहाँ भर लिया आप अहमदाबाद। फिर इसके बाद देखिए अगला प्रश्न, आप सबसे इंपॉर्टेंट प्रश्न है, ये कल के पेपर में आपको हंड्रेड परसेंटेज देखने के लिए मिलेगा कि जालियांवाला बाग हत्याकांड कहाँ से प्रारंभ हुआ था। तो ये था आपका अमृतसर, यानी कहाँ पे हुआ था जालियांवाला बाग हत्याकांड? ये अमृतसर में हुआ था। ये अमृतसर है कहाँ पे आपका? तो पंजाब में। कहाँ पे? पंजाब में, याद रखिए। अब देखिए मानचित्र पीछे भरेंगे कैसे, ये आपके सामने मानचित्र है, ये पड़ता है आपका पंजाब और पंजाब में आप इस तरह करके अमृतसर भर सकते हैं। ये अमृतसर भर लीजिए, अमृतसर। ठीक है, बस जितना प्रश्न बता रहे हैं फ्रेंड्स, आपसे रिक्वेस्ट करते हैं कि इन सभी प्रश्नों के एक बार सिर्फ देख लीजिए। कल के बोर्ड के एग्जाम में यदि एक क्वेश्चन भी बाहर चला गया इससे ना, तो आप कमेंट बॉक्स में लिख लिख दीजिएगा तुरंत कि सर आपका पढ़ाया जो क्वेश्चन है नहीं फंसा है। हम गारंटी देते हैं आप सभी को हंड्रेड परसेंटेज क्वेश्चन ये आपके कल के पेपर में फंसेगा। अगला प्रश्न देखिए, असहयोग आंदोलन का उद्घोषण हुआ था। देखिए यहाँ पे प्रश्न सीधा सीधा ये पूछा जाता है कि असहयोग आंदोलन क्यों महात्मा गांधी जी के द्वारा स्थगित कर दिया गया था। ये जो चौरी चौरा हत्याकांड 1922 ईस्वी में हुआ था, इसके कारण आपका असहयोग आंदोलन को क्या किया गया था, स्थगित कर दिया गया था। ये आपका चौरी चौरा कहाँ पे है? तो आपके उत्तर प्रदेश के गोरखपुर जिला में है। तो यहाँ पे क्या है आपका चौरी चौरा। अब देखिए चौरी चौरा कहाँ पे? उत्तर प्रदेश में। ये आपके सामने मानचित्र है, मानचित्र में क्या है ये उत्तर प्रदेश। उत्तर प्रदेश में यहाँ पे पड़ता है चौरी चौरा। यहाँ पे लिख दीजिए चौरी चौरा, चौरी चौरा भर दिए। ठीक है, अब देखिए अगला प्रश्न देखिए आप, सविनय अवज्ञा आंदोलन प्रारंभ हुआ, यानी सविनय अवज्ञा आंदोलन जो है, जो 1930 ईस्वी में सविनय अवज्ञा आंदोलन प्रारंभ होता है, कहाँ से होता है? तो साबरमती आश्रम से होता है। और ये साबरमती आश्रम कहाँ पे है? तो गुजरात में। तो अब देखिए इसे आप गुजरात में कैसे दिखाएंगे, ये आपका गुजरात है, आप यहाँ पे बगल में इसको दिखा दीजिएगा साबरमती आश्रम, साबरमती आश्रम, साबरमती आश्रम दिखा दिए, यानी खेड़ा भी गुजरात में, अहमदाबाद भी गुजरात में और साबरमती आश्रम भी गुजरात में है। अब देखिए अगला प्रश्न, महात्मा गांधी जी ने नमक कानून भंग किया था, यानी कि महात्मा गांधी जी ने नमक कानून जो भंग किया था कहाँ से किया था? ये किए थे आपके महात्मा गांधी जी के द्वारा डांडी से। और ये डांडी आप याद रखिए डांडी कहाँ पे पड़ता है, तो ये भी आपका गुजरात में ही पड़ता है। तो देखिए ये आपके सामने मानचित्र है, यहाँ पे पड़ता है आपका डांडी, इसी के आसपास में क्या पड़ता है डांडी, इसको खींच के यहाँ पे लिख दीजिएगा डांडी, ठीक है। आप भर लिए, डांडी भी भर दिए, तो इस प्रकार से भरिएगा, जैसे भर रहे हैं इसी प्रकार से आपको भरना है। अगला प्रश्न देखिए आप, चंद्रशेखर आज़ाद शहीद हुए थे, तो चंद्रशेखर जो आज़ाद शहीद हुए थे ये हुए थे आपके प्रयागराज में, यानी कि इलाहाबाद। देखिए आप प्रयागराज कैसे भरेंगे, तो ये आपके सामने मानचित्र है। प्रयागराज कहाँ पे पड़ता है आपका उत्तर प्रदेश में, और यहाँ पे आप दिखा सकते हैं इसी के अगल बगल यहाँ पे आप इलाहाबाद प्रयागराज दिखा सकते हैं, ठीक है। जितने प्रश्न बता रहे हैं आप इन प्रश्नों को याद रखिएगा। तो यहाँ पे प्रयागराज भर लीजिए, प्रयागराज, ठीक है। तो इस प्रकार से आपको भरना है। तो देखिए आप इन सभी सवालों को, जैसे चंपारण बिहार में है, चौरी चौरा आपका उत्तर प्रदेश में, प्रयागराज उत्तर प्रदेश में, अमृतसर जो है आपका कहाँ पे है, तो ये है आपका पंजाब में, साबरमती आश्रम, खेड़ा, अहमदाबाद, डांडी, ये सभी कहाँ पे आपके गुजरात में। इन सभी प्रश्नों को आप ज़रूर याद रखिएगा। देखिए अब एक और इम्पोर्टेंट क्वेश्चन आपका प्रारंभ होता है भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस अधिवेशन से संबंधित। एक नंबर यहाँ से प्रश्न आपका फिक्स है एकदम। देखिए आपको जो बताएंगे ना बस इतना ही आप याद रख लीजिए, कल के पेपर में यही प्रश्न आपको देखने के लिए मिलेगा। देखिए क्या है कि सितंबर 1920 में देखिए प्रश्न कैसे बनता है, पर प्रश्न ऐसे बनेगा, भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का जो अधिवेशन सितंबर 1920 में हुआ था तो कहाँ पे हुआ था? देखिए यहाँ पे महीना याद रखिएगा, जब सितंबर 1920 कहेगा तो ये हुआ था आपका कलकत्ता में, और कलकत्ता आप सभी को पता है कहाँ पे पड़ता है, तो पश्चिम बंगाल में। चलिए आप सभी को पश्चिम बंगाल दिखाते हैं। तो देखिए ये जो आपका होता है बांग्लादेश होता है, ठीक है, और इसके बगल में ये क्या है आपका पश्चिम बंगाल है, ठीक है। यहाँ पे आपका क्या है पश्चिम बंगाल, यहाँ से आप भर दीजिएगा इसको पश्चिम बंगाल, मतलब कलकत्ता भरिएगा, कलकत्ता। इसका मतलब कलकत्ता जब भरेंगे तो इसका मतलब क्या हुआ कि 1920 में, यहाँ ध्यान दीजिएगा कि 1920 में मतलब सितंबर 1920 में जो कलकत्ता में भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का अधिवेशन हुआ था। तो इस प्रकार से भर लेंगे ना आप कलकत्ता। जब यहाँ पर महीना आप जरूर याद रखिएगा, सवाल पढ़ते समय थोड़ा सा ध्यान से पढ़िएगा कि कौन सा यहाँ पे महीना दिया है, सितंबर दिया है या दिसंबर दिया है। सितंबर 1920 देगा तो कलकत्ता भरिएगा। अगला प्रश्न देखिए, दिसंबर 1920, यहाँ याद रखिएगा कि भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का अधिवेशन दिसंबर 1920 में कहाँ पे हुआ था, तो ये हुआ था आपका नागपुर में। तो यहाँ पे जब दिसंबर महीना कहेगा तो नागपुर, तो अब देखिए नागपुर पड़ता क्या है, तो ये पड़ता है महाराष्ट्र में।
ये है आपका, देखिए ये तो गुजरात आप समझ गए होंगे, ये है आपका महाराष्ट्र। महाराष्ट्र में यहाँ पे आप कहीं से भर लीजिएगा, ये मतलब नागपुर देखिए इसके करीब में पड़ता है ना, इसके यहाँ पे पड़ता है करीब में। यहाँ पे आप क्या करेंगे, नागपुर भर लेंगे, नागपुर, यानी कि यहाँ पे देखिए नागपुर भर लिए, यानी कि दिसंबर, दिसंबर 1920 में जो नागपुर में अधिवेशन हुआ था, आप इस प्रकार से भरेंगे। अब देखिए अगला अधिवेशन पूछता है कैसे, भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का अधिवेशन सन 1927 में हुआ था। तो कहाँ पे हुआ था ये? सन 1927 का आएगा तो मद्रास में हुआ था। मद्रास आपका कहाँ पे पड़ता है? तो चेन्नई में। और चेन्नई कहाँ पे है? तो आपका तमिलनाडु में। तो चलिए आपको भर के बताते हैं। देखिए आप मानचित्र में आएंगे तो ये आपको पड़ता है कहाँ? ये पड़ता है आपका तमिलनाडु। तमिलनाडु में यहाँ पे पड़ता है आपका मद्रास, यहीं पे पड़ता है मद्रास। तो इस प्रकार से आप भर सकते हैं मद्रास, मद्रास, ठीक है। देखिए ये भी प्रश्न आपका हो गया। अगला प्रश्न देखिए, सन उन्नीस सौ उन्नीस, उन्नीस सौ उनतीस ईस्वी में कांग्रेस का अधिवेशन जो हुआ था कहाँ पे हुआ था? तो लाहौर में। देखिए प्रश्न कैसे पूछेगा, भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का अधिवेशन सन उन्नीस सौ उनतीस ईस्वी में कहाँ पे हुआ था? तो लाहौर में। ये लाहौर कहाँ पे है? तो पाकिस्तान में। अब देखिए मानचित्र में देखेंगे तो ये वाला भाग जो पूरा है ये पाकिस्तान है। पाकिस्तान में यहाँ के करीब पड़ता है आपका लाहौर, तो यहाँ लिख सकते हैं लाहौर। देखिए यहाँ पे क्या लिखेंगे आप, लाहौर, ठीक है। तो ये वाला भाग क्या हो गया आपका, लाहौर हो गया। तो इस प्रकार से इस प्रश्न को आप जरूर ध्यान दीजिएगा। अब देखिए आपके सामने अगला नंबर क्या है कि भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का प्रथम अधिवेशन कब हुआ था? तो भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का जो प्रथम अधिवेशन हुआ था आपका मुंबई में हुआ था। और कब हुआ था? तो अट्ठारह सौ पचासी ईस्वी में ए ओ ह्यूम के द्वारा भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का क्या किया गया था कि गठन किया गया था, ठीक है। तो ये प्रथम अधिवेशन कहाँ पे हुआ था भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का? तो मुंबई में। तो आप देखिए यह है आपका मानचित्र, मानचित्र में ये क्या है आपका मुंबई, मुंबई में यहाँ पे आप भर सकते हैं प्रथम अधिवेशन, प्रथम अधिवेशन, अधिवेशन जो हुआ था ना। तो इस प्रकार से आप मानचित्र को इस प्रकार से आपको भरना है। समझ में आ गया होगा ना। कहीं पे कोई भी डाउट आपको लगता है तुरंत कमेंट बॉक्स में आप लिखिए, उसका आंसर आपको तुरंत देंगे, ठीक है। ये जो इतिहास से संबंधित आपके इंपॉर्टेंट जितने भी क्वेश्चन थे आप सभी को करा दिए, इससे एक भी क्वेश्चन आपका बाहर नहीं जाने वाला है, ठीक है। बार बार ये चीज़ बोल रहे हैं कि एक भी क्वेश्चन बाहर नहीं जाएगा। चलिए अगले प्रश्नों को देखते हैं। देखिए आपके सामने ये सबसे इंपॉर्टेंट जो क्वेश्चन है जो आपके बोर्ड के एग्जाम में हंड्रेड परसेंटेज कल के पेपर में आएगा, वही क्वेश्चन यहाँ पे आप सभी को बताने वाले हैं। थोड़ा सा यहाँ पे जो घेरे हैं उसको थोड़ा सा आप एडजस्ट कर लीजिएगा। बस यहाँ पे प्रश्न देखिए, गेहूं का सबसे बड़ा उत्पादक राज्य आपसे पूछेगा तो देखिए पहले नंबर पे पंजाब है और उत्तर प्रदेश, इन दोनों में से कोई भी आप राज्य को भर सकते हैं। इसलिए कि गेहूं का सबसे बड़ा उत्पादक राज्य जो देखा जाए आपका उत्तर प्रदेश और पंजाब दोनों राज्य हैं।
यहाँ पे गेहूं का सबसे बड़ा उत्पादक राज्य क्या है? पंजाब भरना है या उत्तर प्रदेश, दोनों आपको राज्य भर के बता देते हैं। जो आपको लिखना होगा लिख सकते हैं, दोनों यही आंसर आपका सही होगा। देखिए ये है आपका पंजाब। पंजाब में आप इस तरह करके लिख सकते हैं क्या? गेहूं का उत्पादन क्या होता है? गेहूं, गेहूं का सबसे बड़ा उत्पादक राज्य। या इसके अलावा आप यहाँ पे लिख सकते हैं गेहूं का, तो गेहूं का एक उत्पादक राज्य क्या है आपका? उत्तर प्रदेश भी है। तो आपसे प्रश्न देखिए कैसे पूछता है, तो जो प्रश्न पूछता है वही लिखे हैं। आपसे पूछता है कि गेहूं का सबसे बड़ा उत्पादक राज्य कौन सा है, तो आप लिखिएगा पंजाब या उत्तर प्रदेश। यदि पंजाब लिखते हैं तो आप पंजाब यहाँ पे भर दीजिएगा, यदि आप उत्तर प्रदेश लिखते हैं तो उत्तर प्रदेश में यहाँ पे भरिएगा, ठीक है। अब देखिए अगला प्रश्न आपसे पूछता है, हर साल सर्वाधिक जूट उत्पादक राज्य कौन सा है? तो सर्वाधिक जो जूट उत्पादक होता है आपका पश्चिम बंगाल में होता है। इस प्रश्न को भी आप ध्यान रखिएगा, सर्वाधिक जूट का उत्पादन पश्चिम बंगाल में। अब देखिए मानचित्र कैसे भरेंगे, तो ये है आपका बांग्लादेश, बांग्लादेश के बगल में पड़ता है ये पश्चिम बंगाल, तो यहाँ पे भरेंगे पश्चिम बंगाल दिखा दिए। फिर इसमें क्या है कि जूट का उत्पादन होता है, किसका? जूट का उत्पादन, उत्पादन, ठीक है। और ये है क्या, तो आप सभी को तो पता हो गया कि है क्या, तो ये आपका है, ठीक है, पश्चिम बंगाल, ठीक है। अब अगला देखिए, काफ़ी का सबसे बड़ा उत्पादक राज्य क्या है? तो काफ़ी का सबसे बड़ा जो उत्पादक राज्य है आपका कर्नाटक है, ठीक है। काफ़ी का याद रखिएगा, कहाँ से कर्नाटक याद रख सकते हैं, ठीक है, कहाँ से कर्नाटक याद रखिएगा। काफ़ी का सबसे बड़ा उत्पादक राज्य कर्नाटक। अब देखिए मानचित्र में कर्नाटक कहाँ पे पड़ता है, तो देखिए ये है आपका महाराष्ट्र, महाराष्ट्र के बाद ये पड़ता है आपका कर्नाटक। तो यहाँ पे लिख सकते हैं कॉफ़ी, क्या लिख सकते हैं इसमें? कॉफ़ी, ठीक है। यहाँ पे आप लिख लीजिएगा काफ़ी, काफ़ी का सबसे बड़ा उत्पादक राज्य क्या है? कर्नाटक है, ठीक है। समझ में आ गया होगा इसका आंसर। अब देखिए आपके सामने अगला नंबर का प्रश्न है, चावल का उत्पादक राज्य। चावल का सबसे बड़ा उत्पादक राज्य क्या है? तो आपका पश्चिम बंगाल है। तो आप कहाँ पे भरेंगे चावल का उत्पादक राज्य? आप पश्चिम बंगाल भरिएगा। तो देखिए आपके सामने मानचित्र है, मानचित्र में ये बताया है पश्चिम बंगाल, यहीं पे आपके क्या है चावल का उत्पादक राज्य। तो यहाँ पे लिख दिए चावल, चावल के उत्पादक, उत्पादक राज्य, ठीक है। तो चावल का उत्पादक राज्य और जूट का उत्पादक राज्य में अग्रसर कौन है? तो आपका पश्चिम बंगाल है, ठीक है। अगला प्रश्न देखिए आप, मूंगफली का सबसे बड़ा उत्पादक राज्य याद रखिएगा। तो मूंगफली का सबसे बड़ा उत्पादक राज्य क्या है? आपका गुजरात है। तो आप मानचित्र में देखिए गुजरात कहाँ पे है, तो ये तो गुजरात आपको नक्शा में याद हो गया होगा कि ये है आपका गुजरात, यह मूंगफली का यहाँ पर उत्पादन होता है। तो लिख सकते हैं मूंगफली, मूंगफली फली। तो मूंगफली का सबसे बड़ा उत्पादक राज्य या मूंगफली के सबसे अधिक मात्रा में कहाँ पर उत्पादन होता है? तो ये होता है आपका गुजरात में। तो ये है आपका गुजरात, ठीक है। चलिए अगले सवाल को देखते हैं। अगला सवाल, गन्ना का उत्पादक राज्य, ये सभी को पता होगा कि गन्ना का सर्वाधिक उत्पादन कहाँ पे होता है? उत्तर प्रदेश में। तो देखिए ये है आपका उत्तर प्रदेश, यहीं पे आप लिख सकते हैं गन्ना, यानी गन्ना का उत्पादन कहाँ पे होता है? उत्तर प्रदेश में।
अगला प्रश्न देखिए, चाय उत्पादक क्षेत्र यानी कि चाय का उत्पादन कहाँ पे होता है? तो ये होता है आपका असम में, ठीक है। तो चाय के उत्पादक राज्य कौन से है? असम। तो अब देखिए असम कैसे भरेंगे, तो देखिए ये है आपका मानचित्र, इसमें देखिए ये पूरा भाग क्या है आपका असम है, और यहाँ पर लिख सकते हैं चाय समझने के लिए, ठीक है। जैसे भरें इस तरह अब एक बार भर लीजिए मानचित्र। आपको प्रश्न कह रहे हैं ना कि आप भरेंगे मानचित्र को तो उसके साथ में याद हो जाएगा। तो चाय का उत्पादक राज्य क्या है? असम है। रबड़ उत्पादक राज्य, तो रबड़ का उत्पादन जो होता है आपका केरल में होता है। तो रबड़ का उत्पादक राज्य कौन है? तो केरल है। तो देखिए अब केरल कहाँ पे है? तो केरल जो होता है कर्नाटक के नीचे ये पड़ता है केरल, और केरल में क्या है? रबड़ का उत्पादन। तो रबड़ का उत्पादन कहाँ पे सर्वाधिक होता है? तो ये होता है कर्नाटक, केरल में, ठीक है। इस प्रकार से भरिएगा। अगला प्रश्न देखिए, कपास उत्पादक राज्य यानी कपास का उत्पादक पूछता है तो कपास का दो जगह उत्पादन होता है, एक गुजरात में एक महाराष्ट्र में। तो अब दोनों में से जो आपको आंसर उस समय याद होगा, दोनों में से कोई भी राज्य भर दीजिएगा, आपको पूरे का पूरे उस पर नंबर मिलेगा। तो कपास उत्पादक राज्य कौन सा है? तो गुजरात या महाराष्ट्र। अब दोनों राज्यों को भर के बता देते हैं। देखिए कपास का उत्पादन आपका महाराष्ट्र में भी होता है, तो कपास लिख दीजिए समझने के लिए, और ये गुजरात में भी आपका क्या होता है, कपास का उत्पादन होता है। तो दोनों राज्यों में से कोई भी राज्य आपको जो याद होगा भर दीजिएगा, आपका आंसर हंड्रेड परसेंटेज करेक्ट होगा, ठीक है। तो देखिए यहाँ पे आपके जितने भी इम्पोर्टेंट सवाल, गेहूँ, मूंगफली, चावल, ये जितने भी उत्पाद इम्पोर्टेंट थे आप सभी को बता दी, इसको एक बार देख लीजिए। जैसे गेहूं का उत्पादक राज्य क्या है? पंजाब है। गन्ना और गेहूं का उत्पादक राज्य आपका क्या है? उत्तर प्रदेश है। चाय का उत्पादक राज्य अग्रसर में देखें तो आपका क्या है? असम है। इसके अलावा चावल का उत्पादन और जूट का उत्पादन दोनों कौन है? पश्चिम बंगाल है। कपास का उत्पादन देखा जाए तो कपास एक महाराष्ट्र में भी होता है, कपास आपका क्या वहाँ पे होता है? गुजरात में भी होता है। काफ़ी का उत्पादक राज्य देखा जाए तो कर्नाटक है, और यहाँ पे रबड़ उत्पादक राज्य आपका क्या है? केरल है। ये जितने भी इम्पोर्टेंट आपके क्वेश्चन थे वो सभी क्वेश्चन आपको कराए हैं। देखिए अगला प्रश्न आपका है बांध से संबंधित, ये भी बोर्ड के एग्जाम में हंड्रेड परसेंटेज आता है। देखिए यहाँ पे सभी आठ बांध है, इस आठ बांध के बाहर एक भी बांध आपका जाने वाला नहीं है। और नदी से संबंधित है, जो कभी-कभी आपके बोर्ड के एग्जाम में नदी भी पूछ लेता है। यहाँ पे ये सभी आपके जो क्वेश्चन बनते हैं सभी क्लियर हो जाएगा। एक बार बस ध्यान से देख लीजिए और इसको आपको मानचित्र पे भर के भी बताएंगे, ठीक है। देखिए पहला है कि हीराकुंड बांध, तो आप जैसे लिखें इसी तरह एक बस लिख दीजिएगा, प्रश्न याद हो जाएगा। हीराकुंड बांध कहाँ पे है? तो आपका उड़ीसा राज्य में, और किस नदी पर? तो महानदी पर। तो इसका मतलब आपसे हीराकुंड बांध बोलेगा तभी भी उड़ीसा में बना दीजिएगा, और महानदी आपसे पूछेगा तभी भी उड़ीसा में बना दीजिएगा। तो देखिए आप उड़ीसा है कहाँ पे? तो देखिए ये है आपका मानचित्र। मानचित्र में देखिए ये पड़ता है आपका उड़ीसा। उड़ीसा में ही देखिए आपको दोनों चीज़ लिख देते हैं, एक हीराकुंड बांध है, क्या है? हीराकुंड बांध, हीराकुंड बांध हो जाएगा आपका।
बांध। इसके अलावा महानदी यहीं पे है तो महानदी भी यहाँ पे लिख लीजिए याद करने के लिए, महानदी, ठीक है। तो आपको हीराकुंड बांध पूछेगा तो आप उड़ीसा में भरिएगा, महानदी भी पूछेगा तो आपको उड़ीसा में ही लिखना है, ठीक है। हीराकुंड बांध पूछे किस नदी पर है तो महानदी पर है, ठीक है। एक बार सिर्फ प्रश्न को देख लीजिए। अगला प्रश्न देखिए, तुंगभद्रा बांध। तो आपसे देखिए हीराकुंड बांध पूछता है, तुंगभद्रा बांध बहुत कम बोर्ड के एग्जाम में आता है, लेकिन आप तुंगभद्रा बांध को भी देख लीजिए। देखिए यहाँ तुंगभद्रा बांध के बारे में पूछता है तो तुंगभद्रा बांध जो होता है तुंगभद्रा नदी पर ही है और किस राज्य में है तो कर्नाटक में है। तो देखिए आप कैसे भरेंगे, तो अभी कर्नाटक आपको बताएं, ये वाला राज्य क्या है कर्नाटक, और यहाँ पे क्या पाया जाता है तुंगभद्रा, तुंगभद्रा बांध, और यहाँ पे ही दिखा दिया तुंगभद्रा नदी, तुंगभद्रा नदी, ठीक है। तो तुंगभद्रा बांध जो है तुंगभद्रा नदी पर ही है और कहाँ पे है तो ये है आपका यहाँ पे कर्नाटक में, ठीक है, समझ में आ गया होगा। अगला देखिए भाखड़ा नांगल बांध, ये इंपॉर्टेंट, देखिए हीराकुंड बांध हुआ और ये भाखड़ा नांगल बांध हुआ, ये इंपॉर्टेंट है। भाखड़ा नांगल बांध सतलज नदी पर है और कहाँ पे होता है पंजाब हिमाचल प्रदेश की सीमा पर होता है। देखिए पंजाब और हिमाचल प्रदेश है कहाँ पे, तो ये है आपके मानचित्र, मानचित्र में देखेंगे तो ये पंजाब है और ये हिमाचल प्रदेश है और इसकी सीमा पर क्या है आपका भाखड़ा नांगल बांध है। तो चलिए देखिए आप कैसे दिखाएंगे भाखड़ा नांगल बांध, भाखड़ा नांगल बांध, भाखड़ा नांगल बांध हो गया, ठीक है। और किस नदी पर यह है, ये आपका सतलज नदी पर है, नदी का नाम भी आप साथ में याद रखिएगा। अगला देखिए सलाल बांध, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट प्रश्न है सलाल बांध भी, इसको भी ध्यान रखिएगा। सलाल बांध जो है आपका कहाँ पे है, जम्मू कश्मीर में है और किस नदी पर है, चिनाब नदी पर है। तो आपसे पूछता है कि सलाल बांध कहाँ पे है, तो जम्मू कश्मीर में है। तो मानचित्र में देखिए कैसे दिखाएंगे, तो देखिए आप जब देखेंगे मानचित्र तो ये आपका पड़ता है जम्मू कश्मीर और यहीं पे आप दिखा सकते हैं इस तरह करके, और यहाँ पे चाहे तो यहाँ पे लिख सकते हैं इसको, और क्या लिखेंगे यहाँ पे सलाल बांध, सलाल बांध, सलाल बांध देख लीजिएगा। और ये किस नदी पर है, तो नदी का नाम भी आप साथ में याद रखिएगा, चिनाब नदी, ठीक है। देखिए अगला जो बांध है ये भी आपका क्या है, इंपॉर्टेंट ही एकदम है, एकदम इंपॉर्टेंट है कि टिहरी बांध कहाँ पे है, तो टिहरी बांध जो पड़ता है आपका उत्तराखंड में और किस नदी पर है, भागीरथी भिलांगना नदी के संगम पर। आपसे जो प्रश्न पूछेगा बस ये पूछता है कि टिहरी बांध कहाँ पे है, मानचित्र में दिखाइए। तो टिहरी बांध जो होता है उत्तराखंड राज्य में है। तो देखिए आपका ये मानचित्र है, मानचित्र में देखिए ये आपका पूरा यहाँ से लेके यहाँ तक उत्तर प्रदेश है, उत्तर प्रदेश के यहाँ पे आपका है उत्तराखंड, और यहाँ पे आप दिखा सकते हैं टिहरी बांध, क्या दिखाएंगे, टिहरी बांध, ठीक है, इस प्रकार से बस आप दिखा दीजिए टिहरी बांध, हो गया ना, सभी प्रश्न समझ में आ रहा होगा आपको। इसके अलावा देखिए एक है आपका सरदार सरोवर बांध। सरदार सरोवर बांध जो है तो नर्मदा नदी पर होता है और गुजरात में। ये भी इंपॉर्टेंट प्रश्न है कि सरदार सरोवर बांध किस नदी पर बना है, तो सरदार सरोवर बांध नर्मदा नदी पर और गुजरात राज्य में है। यहाँ से पूछता है कि नर्मदा नदी पर बांध दिखाइए तो सरदार सरोवर बांध है। ठीक है, तो देखिए आप गुजरात राज्य में कैसे दिखाएंगे, तो ये देखिए आपका मानचित्र है। अब ये है आपका गुजरात, गुजरात में क्या दिखाना है, सरदार सरोवर बांध, तो यहाँ पे आप दिखा दीजिएगा सरदार सरोवर बांध, सरदार सरोवर बांध, सरदार सरोवर बांध। और नदी भी दिखाना होगा तो यहीं पे आप नदी भी दिखा सकते हैं, कौन सी नदी, नर्मदा नदी, नर्मदा नदी। ठीक है, तो यानी सरदार सरोवर बांध किस नदी पर है, नर्मदा नदी पर है। तो इस प्रकार से इस मानचित्र को देख लीजिए एक बार। राणा प्रताप सागर बांध कहाँ पे है, तो राणा प्रताप सागर बांध राजस्थान में है। देखिए रा से राजस्थान याद रख सकते हैं। और किस नदी पर है, चंबल नदी पर। तो राजस्थान में राणा प्रताप सागर बांध दिखा देते हैं। तो देखिए राजस्थान है कहाँ पे, तो ये है आपका पूरा भाग है राजस्थान। राजस्थान में आप पूरा लिख सकते हैं राणा प्रताप सागर बांध। ठीक है, इस प्रकार से लिख सकते हैं। तो राणा प्रताप सागर बांध कहाँ पे है, तो राजस्थान में है, तो आप इसको यहाँ पे भर सकते हैं। अगला और लास्ट क्वेश्चन है अब, नागार्जुन सागर बांध कहाँ पे है, तो नागार्जुन जो सागर बांध है आपका तेलंगाना राज्य में है। और किस नदी पर है, तो कृष्णा नदी पर है। ये भी आपको ध्यान देना है कि नागार्जुन सागर जो बांध है कहाँ पे है, तो तेलंगाना, और किस नदी पर है, कृष्णा नदी पर है। तो चलिए आप तेलंगाना दिखाते हैं आपको कहाँ पे है। यहाँ पे ध्यान से देखिएगा। देखिए ये वाला भाग जो पड़ता है आपका आंध्र प्रदेश है। कौन सा भाग है, ये पूरा आंध्र प्रदेश है, जबकि ये वाला जो कटा हुआ भाग इधर है ये आपका तेलंगाना है। और तेलंगाना में कौन सा दिखाना है, तो नागार्जुन सागर बांध। यहाँ पे आप नागार्जुन सागर बांध लिख दीजिए। चलिए यहाँ पे लिख देते हैं नागा, नागार्जुन, ठीक है, नागार्जुन सागर बांध। ठीक है, और नदी भी कृष्णा नदी को दिखाना होगा तो इसी में कृष्णा नदी भी आप दिखा दीजिएगा। ठीक है, तो जितना पता है आपको मानचित्र वाले सवाल, इससे एक भी क्वेश्चन बाहर जाने वाला नहीं है। बस एक दो बार वीडियो को देख के सिर्फ हल्का सा प्रैक्टिस कर लीजिए, आप कल के बोर्ड के एग्जाम में पूरे के पूरे प्रश्न आप सही करके आएंगे। एक बार और बता देते हैं, देखिए टिहरी बांध कहाँ पे है, उत्तराखंड में है। सलाल बांध कहाँ पे है, जम्मू कश्मीर में है। भाखड़ा बांध कहाँ पे है, तो ये क्या है, हिमाचल प्रदेश और पंजाब के सीमा पर है। राणा प्रताप सागर बांध कहाँ पे है, तो ये है आपका राजस्थान में। इसके अलावा नर्मदा नदी कहाँ पे है, तो नर्मदा नदी आपका गुजरात में दिखाइएगा। इसके साथ में सरदार सरोवर बांध कहाँ पे है, तो सरदार सरोवर बांध आपका गुजरात में है।
और साथ में देखिए इधर नीचे आ जाइए, इधर तुंगभद्रा नदी दिखाएंगे तो ये तुंगभद्रा नदी कर्नाटक में दिखाइएगा। तुंगभद्रा बांध भी आपके कहाँ पे है, कर्नाटक में, ठीक है, इसको देख लीजिए एक बार। इसके अलावा नागार्जुन सागर बांध कहाँ पे है, तो नागार्जुन सागर बांध आपका तेलंगाना राज्य में है। और एक आपका होता है हीराकुंड बांध जो महानदी पर स्थित है, तो महानदी और हीराकुंड बांध कहाँ पे है, तो ये दोनों आपका पड़ता है, अ, उड़ीसा राज्य में। तो ये थे कुछ इम्पोर्टेंट जितने भी मानचित्र के आपके सवाल थे। जितना आपको बताएं इससे बाहर एक क्वेश्चन भी नहीं जाने वाला है। तो फ्रेंड्स आप इस वीडियो को एक दो बार ज़रूर देख लीजिए, आप क्वेश्चन 10 नंबर अपना फिक्स कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स आपको ये वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें, चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें और अपने दोस्तों के पास अधिक से अधिक वीडियो को शेयर करें।